अब रोल पुष्पा का पुष्पा टू के मेकर्स ने बड़ी क्लाश मोल ली है क्योंकि इसी दिन अजे देवगन रोहिद शटी की सिंगम 3 रिलीस होने वाली है पुष्पा टू के मेकर्स ने रिलीस देट अनाउंस करने के लिए फिल्म का एक पोस्टर रिलीस किया इसमें अलू अर्जुन ने पुष्पा टू के इस पोस्टर को देखकर लग रहा है कि मेकर्स ने पुष्पा राज के किरदार के साथ कुछ अलग करने की कोशिश की है शायद उस क्यारेक्टर को थोड़ा feminine touch दिया गया है या कुछ और angle भी हो सकता है पहले तैयारी थी कि पुष्पा टू को 2022 में रिल तब ही KGF 2 रिलीज हुई उसके बाद मेकर्स ने पुष्पा टू को दोबारा से शूट किया शायद पुष्पा टू के कुछ हिससे KGF 2 से मिलते जुलते थे अलाकि बाद में फिल्म के डारेक्टर ने कहा कि KGF 2 की वज़ा से उन्होंने अपनी पिक्चर रिशूट नही की है वो चाते थे कि दर्शव को को पूरी तरह से संतुष्ट किया जाये इसलिए उन्होंने फिल्म के सभी सीक्वेंस को फ्रेश तरीके से फिल्म आया पताया जा रहा है कि पुष्पा टू के आदिकतर हिस्सों की शूटिंग हो चुगी है मगर काम अभी पूरा नहीं हु पूरा रहा है ऐसे में फिल्म को चार दिन का लंबा एक्स्टेंडड वीकेंड मिल जाएगा दिकत यह है कि इसी तारीक के लिए रोहिद छटी की सिंगम 3 बीश के डियूल है रोहिद बता चुके है कि ये उनके करियर की सबसे बड़ी फिल्म होने वाली है इस बड़े बज कोन करीना कपूर और टाइगर श्रॉफ जैसे अक्टर्स नजर आने माले हैं ये तो प्राइमरी डी कास्ट हो गई बाकी रोहिचेटी की कॉमेडी गैंग भी इस फिल्म का हिस्सा होगी वही पुश्पा 2 में अलु अर्जुन के साथ रश्मी का मंदाना पहाद फासिल तो ह होंगे ही उनके साथ साई पल्लवी, जगपती बाबू और प्रकाश राज भी जुडेंगे पुश्पा दराइस के लिए अलु अर्जुन को बेस्ट आक्टर का नाशनल अवार्ड मिला है वो ये अवार्ड पाने वाले पहने तेलिगू आक्टर है एर पुश्पा 2 को नवार्णा को यह भी मेरे बेठे की एंट्री मतलब एंट बादमाश्व को डिसंट्र दिए इस एए वुट्कों समझतार्ट्या मेरे बात करने का वक्त नहीं है अब मैं जो भी बात करूँगा वो सिर्फ सिर्फ कुछे मारने के बात करूगा पुष्पा क्या 500 करोणी फिल्म बन पाएगी मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलिग राद के फिल्मी कलियारिन पुष्पा दा राइज ने हिंदी बाजार में करीब 100 करोण का बिजनिस कर लिया पुष्पा फिलहाल OTT पर रिलीज हुच की लेकिन अभी भी बॉक्स आफिस पर कमाई का सिलसला जारी पुष्पा के गाने और संबाद सब कुछ काफी हीट रहा पुष्पा को हिंदी वर्जन में रिलीज करने के पीछे गोल्ड माइन स्टेली फिल्म्स के डारेक्टर मनीश सा का हाथ जिन्होंने इस फिल्म का राइट खरीदे और फिर हिंदी में रिलीज किया साउथ की इस फिल्म को हिंदी बेल्ट में काफी पसंद किया गया और पुरा देश पुस्पाटू के आने का इंतजार कर रहा है हाली में मनीश शाह ने एक इंटर्विव में पुस्पाटू की रिलीज डेट से लेकर सूटिंग स्रिडिूल को लेकर जवाब दिये गे ενटर्विव में मनीश सा ने कहा कि पुस्वादा राईज 17 दिसंबर 2021 को सिनेमा घरों में रिलीज हुई पहले दिन अलो अर्जुन की इस फिल्म ने सिर्फ 3.33 करोन के साथ बॉक्स ओफिस पर खाता खोला था लेकिन क्रिस्मस के बाद इस फिल्म ने हिंदी बॉक्स ओफिस पर तेज रफतार पकड़ी और आज ये फिल्म 100 करोन का आकराच छोने में कामयाब हुई मनिश सा ने पुस्पा 2 की रिलीज को लेकर पूरा हिसाब किताब समझाया कि आखिर इस फिल्म को रिलीज होने में कब और कितना समय लेगा उन्होंने साफ कर दिया कि पुस्पा 2 इस साल रिलीज नहीं हो पाएगी इस लंबी फिल्म की सूटिंग में समय लेगा उन्होंने बताया कि पुस्पा 2 की शूटिंग करीब 250 दिन तक चलेगी। पुस्पा के पहले भाग की शूटिंग 210 दिन तक चलीगी। साल 2030 तक पुस्पा 2 रिलीज हो। क्या प्रभास की बाहु वली दा कंक्लूजन का रिकार्ड पुस्पा 2 तोड़ पाएगी। इस पर मरिश्पा ने कहा कि बाहु वली की पहले पार्ट ने 120 करोण की कमाई की और पुस्पा ने और पुस्पा ने 3.5 करोण रुपे कमाएं। दोनों के बीच का जो अंतर है वो खत्म हो चुका है और पुस्पा और पुस्पा बाहु वली से आगे जा चुकी। अब ये देखना है कि आप Pushpa 2 वाहू बली 2 का रिकार्ड तोर देगी लोगों का तो ये मानना है कि जो Pushpa 2 रिलीज होगी तो वो फ्लोर पर 500 करोन नहीं भलकि 1000 करोन तक का बिजनिस कर सकते दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताएए कि आप Pushpa 2 1000 करोनी फिल्म बनेगी फिर कब रिलीज होने जा रही है अलू अर्जुन की Pushpa आखिर रिलीज से पहले किसने से देख लिया है क्या वाकई ये KGF को टक कर देने को तयार है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉलिग्राफ स्ट्यूडियो वें सोनी कजार दोस्तों Pushpa के लिए फैंस की excitement बढ़ती जा रही है और अब इसका जो काम है वो आगे भी बढ़ चुका है और एक साउथ की सूपरस्टार है जिन्होंने इस फिल्म का आधावाग देख लिया है और वो दावा कर रहे हैं कि ये KGF को टक कर देगी वो भी करारी वाली आपको बता दे ये आक्टर है बुची बाबु इन्होंने इस सूपर हिट साउथ इंडियन फिल्म उपेन से लाइउन लाइट हासल की थी और बॉक्स ओफिस को हिला कर भी लिया था दिया से बात करते हुए बुची बाबु ने कहा कि उन्होंने ये फिल्म देख ली है इसका पहला भाग देख लिया है अब इसके दूसरे भाग के एडिटिंग चल रही है लेकिन बुची के अनुसार पहले भाग को इदेख कर वो इतना दावा कर रहे हैं कि पुष्पा का पहला भाग 10 KGF के बराबर है फिल्म में अलू अर्जुन का करदार माइंड ब्लोइंग है वही रश्मे का मंदाना भी एहम रोल में नजर आने वाली है फिल्म के मेकर्स पुष्पा का बचा हुआ पार्ट अगले दो हफ्तों में पूरा कर लेंगे मेकर्स पुष्पा को इस साल के अंत में रिलीस करने का सोच रहे हैं मुची बाबू की माने तो अलू अर्जुन साल 2021 के अंत में सबसे बड़ा धमाका करने को तयार है अगर बात KGF की करे तो इसका दूसरा भाग भी इसी साल रिलीस होना है फिल्म के पहले पार्ट ने पूरे देश में तहलका म हशा के दर्शकों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया है अगर बूची बाबू ने पुश्पा की सीधी तुनला KGF से की है तो दर्शकों की उमीदे जो है वो बढ़ना लाजमी है क्योंकि KGF का भी अलगी स्वेय कि उसका दूसरा पाट आने वाला है और लोग जो है वो तरफ अलो अर्जन होंगे दूसरे तरफ यश होंगे और यश ने तो अल्रेडी एक ट्रेलर रिलीज कर दिया KGF का जो कि धासू है तो काटे की टकर होने वाली है दोस्तों आपको क्या लगता है आपको कितना वेट है पुश्पा का और क्या लगता है अगर पुश्पा औ पुश्पा इंडिया की अपकमिंग पैन इडिया बजट फिल्म एक्शन थ्रीलर फिल्म है जिसके लिए ओडियंस पेहद ही एक्साइटिड है एक तो बाहु बली और KGF के बाद फिर उन्हें साउथ इंडिस्ट्री की तरफ से हाई ओन एंटर्टेन्मेंट की सोगात मिलन उपर से फिल्म के लीड रोल कोई और नहीं बलकि साथ सूपरस्टार अलू अर्जुन है इसके अलावा इंडिया की प्रेजेंट क्रश दे क्यूटी रश्मीका मंदाना भी इस फिल्म में उनके साथ नजर आने वाली है जाहिर है एक्साइटमेंट का लेवल साथवे आसमा जाही रहा था तब एक इंट्रव्यू में उनसे इंडस्ट्री के सबसे बड़े शोफ का नाम पूछा गया काफी जिजगते हुए उन्होंने नाम दिया केजी एफेक्टर रॉकिंग स्टार येश का फिर क्या था येश की फैंडम ने भारी मातरा में उन्हें कमेंट्स ट् इस रिस्पेक्ट नहीं करना चाहती थी उन्होंने अपने फैन से ये सब तुरंत रोकने को कहा था उन्होंने कहा कि वो रश्मीका एक दूसरे को परसनली नहीं जानते हैं और किसी को भी किसी के भी बारे में उपिनियन्स रखने की पूरी अजादी है इसके उनके बिहेव रश्मीका और यश दोनों ही स्टार्डम की उचाईयों पर है तो अकसर उनसे जोड़ी खबरे यूँ ही सर्फीस पर आती रहती है ऐसे में कई अतीत में रश्मीका के मूं से निकली एक बात उनके आज पर असर ना डाल दे वैसे भी आजकल पुराने ट्वीट्स और इन्होंने इस फिर्म का आधाबाग देख लिया है और वो दावा कर रहे हैं कि ये केजी अफ को टक कर देगी वो भी करारी वाली आपको बता दें ये आक्टर है बुची बाबु इन्होंने सूपर हिट साउथ इंडियन फिल्म उपें से लाइन लाइन लाइट हासल की थी और बॉक्स ओफिस को हिला कर भी था वहीं मीरिया से बात करते हुए बुची बाबु ने कहा कि उन्होंने ये फिल्म देख ली है इसका पहला भाग देख लिया है अब इसके दूसरे भाग के एडिटिंग चल रही है लेकिन बुची के अनुसार पहले भाग को ये देखकर वो इतना दावा कर रहे है कि पुच्पा का पहला भाग दस के जी अफ के बराबर है फिल्म में अलू अर्जुन का करदार माइंड ब्लोइंग है वही रश्मे का मंदाना भी एहम रोल में नजर आने वाली है फिल्म के मेकर्स पुच्पा का बचा हुआ पार्ट अगले दो अलू हफ्तों में पूरा कर लेंगे मेकर्स पुच्पा को इस साल के अंत में रिलीज करने का सोच रहे हैं मुची बाबु की माने तो अलू अर्जुन साल 2021 के अंत में सबसे बड़ा धमाका करने को तयार है अगर बात कीजिय अफ की करे तो इसका दूसरा भाग भी इसी साल रुलीस होना है फिल्म के पहले पार्ट ने पूरे देश में तहलका मचा दिया था ऐसे में देखना दिल्चस्प रहेगा कि बुची बागपु की जो पसंद को दर्शकों का सलाम मिलता है या नहीं मतलब की जैसा उन्होंने कायव ऐसा होता है कि नहीं क्योंकि के जीफ के पह काट आने वाला है और लोग जो हैं वो बेसबरी से इंदजार कर रहे हैं अगर मोस्ट अवेटेज फिल्म बोला जाए तो के जीफ है तो ऐसे में अगर पुष्पा रिलीस होती है तो यह देखना दिल्चस्प होगा कि क्या यह को टकर दे पाएगी साउथ के दो बड़े स् पुष्पा का और क्या लगता है अगर पुष्पा और के जीफ के भड़न्त होगी तो कौन आगे निकलेगा क्या एक जूट पड़ जाएगा पुष्पा के पीछे हो रही लाग महनत पर भारी तो हाई गाइस में हुष्ट्रिया रोरा आपकी आज की होस्ट आप सभी का स् चैनल पॉलीकाट्स वीडियोस में तो चलिए बिना जादा वक्त गवाए शुरू करते हैं आज की वीडियो अब वो दिन चले गए जब फिल्मों की पुपुलारिटी को केवल उनकी इंडास्ट्री में नापा जाता था अब उन्हीं फिल्मों को मोस्ट अवेटिव का टा की है इन्हीं मोस्ट आंटिसिपेटड फिल्मों में से एक है साउथ सूपर स्टार अलु अर्जुन की अपकमिंग एक्शन थ्रिल्लर फिल्म उश्पा जिसके बारे में हर नई खबर फैंस के लिए एक्साइट्मेंट को चार गुना बढ़ा देती है लेकिन कहीं अलु अर देखिएगा और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूले तो इस कॉंट्रोवर्शिल कहानी की शिरुवात होती है एक ट्वीट और एक अनाउंस्मेंट से वैसे तो अलु अर्जुन के फैंस के लिए एक बेहत सुखत भोशना थी लेकिन शायद खुद अलु के लिए ये इतनी लखी नहीं रही दर असल साउथ के फेमस प्रेडियूसर बनी वास और अलु अर्जुन काफी अच्छे दोस्त हैं हाली में बनी वास का बर्स्टे मनाने अलु मुंबई गए थे जहां वास किसी काम में बूसी थे ये वाकई उनके लिए एक हार्ट वार्मिंग सप्राइस था जो कि कुछी समय में अलु के फैंस के लिए इतना बड़ा शौक बन गया अच्छली वास ने अलु की कुछ अपकमिंग फिल्मों की अनाउंस्मेंट की जिसमें पुश्पा, वेनु स्रीराम की आईकन, पुश् चीकी बात है, लेकिन इस अनाउंस्मेंट ने अक्टर को मुसीबत में डाल दिया, पहला कारण तो ये कि अक्टर्स अक्सर अपनी फिल्मों की अनाउंस्मेंट यू नहीं करते हैं, अनलेस उन पर काम जल्दी शुरू होने वाला हो, या हो चुका हो, प्लास इस लिस्ट मे एर मुरुगा डॉस की फिल्म भी शामिल है, जिसे अलू ने पिछले साल ही रिजेक्ट कर दिया था, जिसके बाद इसके लिए राम उथी ने इनी को अफ्रोच किया गया था, अब पूरा सिने वर्ल्ड और मीडिया इस अनाउंस्मेंट के पीछे के मकसद को जानना चाहता है कि क्या ये प्रेडूसर्स को आक्टर की अवेलेबिलिटी के बारे में बताने के लिए एक स्टंट था, या फिर बाकी आक्टर्स को कॉम्पेटिशन देने के लिए जिनके अपकमिंग फिल्मों की लाइन काफी लंबी है, अब डर तो यही है कि कहीं स्टंट का अलू के क प्रेंड की मिस्टेक थी, या एक प्रॉपरली स्ट्राटेजाइजड एजेंडा, अपनी राएं हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, और अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो, तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना पिल्कोल ना भूलें और फिल्मी दुनिया से जुड़ी ऐसी ही खबरों को जोड़ी वीडियो को आखिर तक देखना ना भूलें, और अगर आपको वीडियो पसंद आए, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजेगा, तो दोस्तों, बाहु बेली के ग्रेंड और और उसके बाद के अलु अर्जुन नजर आने वाले हैं, वैसे तो अलु अर्जुन का फैन बेज इंडिया में काफी समय से पूरे भारत भर में फैला हुआ है, लेकिन हाँ, इसका हाइस प्रपोर्शन साउथ के दर्शकों को जाता है, और शायद इसी प्रपोर्शन और इसी रेशियो को चे अलु अर्जुन को प्रभास के पराबर आने के लिए प्रभास के ऊपर चड़ना पड़ेगा, अब मैं जानती हूँ, आप काफी कंफ्यूज हो गये हुए, लेकिन जैसे जैसे वीडियो आगे बड़ेगी, आपकी कंफ्यूशन दूर होती जाएगी, इसलिए वीडियो को जरूर देखें, तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपने चानल बॉलिग्राट स्टूडियो में, मैं हूँ आपकी दोस मिनाक्षी, और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अलु अर्जुन की अपकमें, पानिल्या रिलीज वाली मूवी पुश्पा के बारे में, तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि पुश्पा, रेट सांडल बॉड की स्मगल की कहानी होने वाली है, जिसमें अलु अलु अर्जुन काफी खास करिदारों में नजर आने वाले हैं, जहां एक तरफ वो एक लॉरी ड्राइवर बाइ प्रोफेशन हों कि बॉक्स ओफिस पर बाकी कॉंपेटिशन और क्रिटिसिजम के साथ साथ उनको एक बहुत बरी डकल मिलने वाली है, प्रभास की मूवी सलाज से, तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, पुश्पा का सबसे बड़ा कॉंपेटिशन, क्रिटिसिजम या बॉक्स ओफिस प वहीं दूसरी तरफ ये बात भी सामने आती है, कि दोनों की मूवी साथ इंदास्ट्री से बिलॉग करती है, लेकि सिमिलारिटी इसकी अलंबे लिस यहीं खतम नहीं होती, दरसल दोनों मूवी की शूटिंग तिलांगना में हुई है, और तिलांगना के एक ऐसे जगह पर यहां पर उसको कोल माइन कहा जाता है, अब पहली बात तो यह है कि हम जानते हैं कि पुश्मा एक स्पगलर से जुड़ी कहानी है, लेकिन क्यूंकि शूटिंग फिल्म की कोल सीटी जैसी जगह पर हो रही है, तो हम लोग यह गैस लगा रहे हैं, कि शायद सलार में भी हम को कुछ ना कुछ स्मगलीन से रिलेटेट जरूर मिल जाए, अब अगर वहीं बात करें, सिर्फ इन दोनों फिल्मों के बारे में तो अभी केजी अब भी ऐसी है, जो कि गोल्ड पर अपना कबजा दावाने की कोशिश कर रही है, तो दोस्तों अब ऐसा नजर आता है कि फाइ फिल्म की रिलीज कैसे रहेगी और बॉक्स ओफिस पर वो कितनी टकर दे पाती है प्रभास की मूवी सलार को, और अगर ऐसा है तो हमको लगता है कि उनको प्रभास से जादा हिट करना पड़ेगा अपनी मूवी को ताकि वो प्रभास वाले स्टांडर्ड पे करेंड़ी आ अब सिर्फ इतना ही नहीं, खास बात ये भी है कि ओडियंस अब हीरो को सर्फ हीरो के आरेक्टर में नहीं देखना चाहती, उन लोग को पसंद आता है कि अगर नेगेटिव करेक्टर को एक्स्प्रोर करने का मौका मिले, और सबसे खास बात यही है कि तीनों मूवी में कही अब इतनी सारी सिमिलारिटीज और आज पास की रिलीज डेट, तो देखना होगा कि किस मूवी को कैसा ओपीनियन मिलता है लोगों से और दर्शक किसको देते हैं बेस्ट स्मगलर काताज, तो दोस्तों आपका इनके बारे में क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर ब क्या है फिल्म की नई अपडेट पर फैन्स का रियाक्शन नमश्कार दोस्तों मैं हूँ पंखुरी और स्वागत करती हूँ आप सब का बॉलीग्राइट स्टूडियोज में पुष्पा अलू अरजुन की अपकमिंग पैन इंडिया फिल्म है जुसमें लॉरी ड्राइवर बने अलू अरजुन तो रैट सैंडल वोड की तसकरी करते हूए नजर आने वाले हैं सुकुमा डिरेक्टर इस फिल्म में हमें पहली बार अलू अरजुन और रश्मी का मंदाना की जोड़ी को एक साथ देखने को मिलेगा अलू की दूसरी फिल्मों से बिलकुल अलग जहां उनके डैशिंग हैंसम अफ़तार में पेश होने की वज़र से और उनके लुक्स के वज़र से थियेटर में टिकेट बिकती हैं और ये एक बहुत बड़ा कारण होता है टिकेट्स बिकने का इस बार उन्हें रग्य डवदार में दिखाये जाएगा जो उनके चोर किरदार को बिलकुल जस्टिफाई करता है लेकिन शायद इतनी खबरों से उपरिया एकसाइटमेंट मेकर्स के लिए काफी नहीं थी कि अब उन्होंने एक और हाई लेवल एकसाइटमेंट का तड़का फिल्म में डाल दिया है क्या और कौन? जानने के लिए इस वीडियो को इन तक देखते रहिए और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी जरूर कीजिए हम बात कर रहे हैं फिल्म से रीसिंटली जुड़े आक्टर फ़हाद फाजिल की अगर आप अलू अरजुन या फिर रश्मी का मंदाना के डाय हार्ड फैन हैं तो आप उनकी पुश्पा से जुड़ी हर अपडेट तो फॉलो करते ही होंगे और आपको फिल्म में हुई इस न्यू इंक्लूजिन का भी पता होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि फ़हाद फाजिल का इस फिल्म से जुड़ना इतना स्पेशल क्यों है वेल इसका जवाब तो फिल्म के ओफिशिल चैनल के रिलीज हुए वीडियो में ही मिल जाता है जिसमें फ़हाद को नैशनल अवाड बिनर और पार हाउस ओफ मॉलिवड के नाम से इंट्रिडियूस किया गया है जैसा की वीडियो में बताया गया है कि फ़हाद फाजिल को इस फिल्म में अलू एजन के साथ एक फेस आफ के लिए लाए गया है लेकिन सुकुमार इसमें प्रशान्त नीलवाली गर्ती नहीं करना चाहते जिनकी ब्लॉक बस्टर केजियूफ में गरुडा के वेरी इंटिमिडेटिंग अपियरिंग किरदार को सिर्फ रॉकी के एक वार में ही मर जाने के लिए रखा गया था इसलिए वो किसी ऐसे अक्टर की खोज में थे जिनके साथ ओडियंस को सिर्फ फेस ओफ ही नहीं बल्कि बिगिस्ट एवर फेस ओफ देख पाने का थ्रिल आए और ये कोशिश काफी काम्याब होती भी नज़र आ रही है ऐसा हम नहीं कह रहे बल्कि ये इस न्यूस से इंप्रेस्ट फैंस का मानना है उनका कहना है कि फाजल और अलू अरजुन का कोलाबोरेशन गुभी सुकुमार के डिरेक्शन में इस से बहतर तो कोई कॉम्बिनेशन हो ही नहीं सकता वहीं एक और फैन ने कहा कि फाज अपनी आखों से भी एक्टिंग कर सकते हैं अलू अरजुन के फैन्स वागई लगी है कि उन्हें इन दो सितारों की टककर देखने को मिलने वाली है आप हमें कॉमेंट में बताएं कि आप इन दोनों की टककर को देखने के लिए कितने एक्साइटन है और अगर आपको होगी है पुष्पा और केजीएफ के बीच जब कौन होगा इस रेस का अल्टिमेट मिनट पुष्पा अलु अर्जुन की अपकमिंग पैन इंडिया फिल्म है जिसका रिडिक्शन सुकुमार कर रही है इस फिल्म में नैशनल क्रेश रश्मे का मंदाना को एज रीडिंग लेडी का कास्ट किया गया है इस फिल्म को लेकर ओडियंस में जितना क्रेश है उतना ही तनाव ही है तनाव इसका कि KGM सीरीज के बीच जंग के विजेता का फैसला करने का जी है दोनों फिल्मों के बीच कई कॉमन पॉइंट्स को ओल्री दर्शुकों के सामने रखे जा चुके है लेकिन एक बार फिर क्यों इन दोनों के तक्रार को लोगों ने देखा जाने के लिए हमारी विडियो को पूरा जरूर देखिए को और अगर आको मारा विडियो पसंदाए तोसे लाइक शेय करना भूख करना भूलेगा हमने अपने पिछले ही विडियो में आपको पुश्वास में जुड़ी एक एहम खबर दी थी कि इस फिल्म के लिए म्यूजिक कंपोस करने की जितनारी बेरी पॉपुलर एंड सक्सेस्पूल म्यूजिक कंपोसर डेवी शंकर प्रसाद के कंदों पर डाली जाती है जिन ने इसका पहला गाना तयात ही किया था जो खबरों के अनुसाल सुकुमार और अलू अर्जिन के पहत पस्मित आया था और गाना जुलाई के फर्स वीक में भी दर्श्वों के लिए रिलीस किया जाएगा लेकिन मुसीबत ये है कि गाने से फिर एक बार केजिये फैंस और पुष्पा फैंस आमने सामने ख़रे नजल आ रहे हैं जैसा कि आप सब लोग जाते हैं कि केजिये के सकसेश के पीछे नियूजिक कंपोसर अभी पस्रूर का स्पेशल पांट्रिब्यूशन था जिनकी कॉंपोसिशन ओडियन्स को इतने पसंद आए कि हर पांच मिनिट में एक आदमी का रिंग टोन में कोई न कोई केजिये का सौंग हमें सुनने को मिल ही जाता अब इस अनौंस्मेंट में एक कारण लोग इसे प्सरूर की तक्रार के तौर पर देख रहे हैं और चांता चाते हैं कि दोनों मेर भयता है जिँ? आप सोच रहे होंगे कि गाने से सवी फिल्मों में होते हैं इसमें KJF एनेक्शन क्या है? लेकिन आपको बता देगी गाना DSP ने लिखा है वो स्पेशली फिल्म में अर्लू अर्चुन की क्यारेक्टर को एक्स्प्रोइन करेगा जी है और वो थी एक पार पार तरीके से और अगर आपको याद हो तो KGS में भी सलाम रॉकी भाई नाम से एक गाना रखा गया था जिससे और आज भी कई बार किसी ने किसी स्वैग वाले वीडियोस में हमें वो गाना सुनने को मिल ही जाता है इसी कारण से लोग जानने के लिए बेहुत एक्साइट हैं कि पुष्पा का ये गाना केजी है कि गाने को टक्कर दे पाएगा या नहीं आपको इस बारे में क्या लगता है और दोनों फिल्मों से आप किसको वेड देना चाहेंगे बताएए हमें कमेंस में इसके बाद फिल्म के टीजर को भी फैन्स का बेता हाशा प्यार मिला जिसमें अलू अर्जुन के रगड लोग को तो खास तोर पर काफी एप्रीसियेशन्स मिली फिल्म एक अक्शन त्रिलर होने वाली है जिसमें रेड सैंडल वुड की स्मगलिंग की कहानी दिखाई जाएगी फिल्म का क्रेज अलरड़ी अपने एक्स्ट्रीम लेवल पर है पर मेकर्स इसमें और तड़के लगाने की फिराक में है अब क्या नया किया जा रहा है इस फिल्म में जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना फिल्कुल ना भूले तो जैसा कि आप जानते ही हैं कि किसी भी इंडियन फिल्म की सक्सेस में फिल्म के गानों का खास हाथ होता है और खास कर अगर आपकी फिल्म में डांसिंग सूपरस्टार अलू अर्जुन हो जिसका एक स्टेप भी सेंसेशन बन जाता है तब तो फिल्म के गानों पर ध्यान देना उतना ही जरूरी होता है जितना की पूरी फिल्म पर और इसी खास जिम्मेदारी को निभाने के लिए मे जाना बनाया है जिससे सूकुमार और अलू काफी जादा इंप्रेस्ट नजर आ रहे हैं यह सौंग जुलाए के फर्स्ट वीक में दर्शकों के लिए रिलीस किया जाएगा तो आपको बताना दे कि देवी शंक का प्रसाद इससे पहले भी अनंदम कालू सूको वालनी मन इंडास्ट्री को दे चुके हैं जिसमें से आर्या तो अलू अर्जुन की ही फिल्म है इस तरह इन दोनों की कोलाबुरेशन तो ओल्रेडी हिट रही है देवी सर को इंडास्ट्री के वन आफ ती मोस्ट सक्सेस्फुल म्यूजिक डिरेक्टर्स में गिना जाता है और की ओडियंस पर एक चैसा ही इंपक्ट करें जहां शायद शब्दों की जरूरत ही ना पड़े और सिर्फ म्यूजिक ही प्योर इमोशन्स पयान कर डाले और देवी शंकर प्रसाद ऐसी कबिल्यत रखने वाले कुछ गिने चुने कंपोसर्स में से एक है यू तो देवी शंक प्रसाद और सुकुमार को हमेशा ही एक किलर कॉंबिनेशन समझा जाता है लेकिन रीसेंट सोशन मीडिया ट्रेंड्स के कारण अलू के बटा बमा सौंग की मैसिफ पॉपुलारिटी के बाद देवी शंकर प्रसाद के कंधों की जिम्मेदारी और भी जादा बड़ी और इ खुलें और आप हमें जल्दी से कमेंट करके बताइए कि आप इस धमाकेदार गाने को सुनने के लिए कितने एक्साइटेड है और साथी साथ फिल्मी दुनिया से जुड़ी ऐसी ही खबरों को जानने के लिए हमारे यूट्यूब चानल बॉलीक्राट स्ट्यूडियोस को स नए अफ्तार के बाद अलू अर्जुम के इस नए रफ लुक ने मानो लड़कियों को घायल कर दिया और अगर वहीं बात करें लड़कों के बारे में तो उनके लिए तो स्टांडर्ड ही रेस कर दिये हैं वैसे भी अलू का नाम भारत के सबसे हांसम आध्यों में लिया च दोस्तों ये चीज तो आपने नोठी की होगी कि हम कई बार आक्टर्स की तारीफ करते हैं वा यार रनवीर कपूर तो पूरे संजदत लग रहे हैं यार रनवीर सिंग ने कापल पाजी का क्या लुक लिया है हमको तो पहचान में नहीं आया कि पा में वो अमितार पच्चन नहीं थे लेकिन दोस्तों उसके पीछे हुई मेहनत को रगनाइस करना हम अकसर भूल जाते हैं लेकिन टेंशन की बात नहीं है क्योंकि ये बॉलीगाट स्टूडियोस की नगरी है यहां किसी की भी मेहनत अनकही नहीं जाती और इसलिए आज हम इस रात से परदा उठाएं प्रिती शील्स सिंग का देन है जी हां दोस्तों अगर आपने पद्मावत में खिलजी के लुक से खौफ महसूस किया था या फिर हैदर में शाहित के लुक पर तालियां बजाई थी या फिर बाजी राव मस्तानी पाद्मावल जैसी फिल्मों के किरदारों सा लुक पाने क में आल्या की लुक को देखकर हैरान रहे गए थे तो आपको बता दें कि आप अंजाने में प्रिती शील्ड के ही टालेंट को सहार रहे थे जी हां दोस्तों यह सारे के सारे आइकॉनिक पिक्चर्ज और उनके यह आइकॉनिक लोक उन्हीं की देन हैं इतना ही नहीं मॉम हा इनकी बात करें तो अब आप इन सभी लुक्स को याद कीजिए और हमें ध्यान से बताइएगा कि आपको कौन सा लुक बैस लगा था साथ ही साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर करें गया लाइक और शेयर और कर दीजिए करने वाले हैं ब ब्लॉगबस्टर हिट मुवी वैकुंता पुरा मुलो ने एक पैन इंडिया मुवी नहोने के बावजूद 200 करोर का कलेक्शन किया था अलु अर्जुन की पॉपुलारिटी और उनकी लास्ट हिट मुवी और उनकी अपकमिंग फिल्म पुष्पा राज को लेकर वो काफी ज्यादा तर्चा में घिरे हुए हैं अलु अर्जुन का न्यू रॉ लुक भी काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है वहीं मुवी की स्टोरी लाइन को लेकर काफी सारे रियूमर्स मारकेट में खड़े हो चुके हैं जहां मुवी को सेकंड पार्ट में रूलीज करने का स दिखाया जाएगा मगर बावजूद उसके फर्स्ट मुवी पार्ट के ट्रेलर में काफी ज्यादा आक्शन और तबातोर फाइटिंग सीक्वेंस दिखाये गए हैं इस मुवी में अलु अर्जुन का रोल एक लॉरी ड्राइवर का बताया गया है अब सवाल ये खड़ा हो निबाएंगी इस फिल्म की शूटिंग साउद के अलग अलग अलोकेशन में की गई है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अलु अर्जुन को पुष्पा राज मुवी में चिट्टू डालेक्ट में फिल्म के सभी डायलोग्स बोलने हैं जिसके लिए अलु अर्जुन अलग इस्पीरियंस भी शेयर किया था उन्होंने बताया कि पुष्पा राज में कुछ ऐसा देखनी को मिलेगा जो कि फैन्स को काफी ज्यादा खुश कर देगा और पहले कभी नहीं देखा गया होगा रश्मे का मंदाना इस मूवी को लेकर काफी ज्यादे एक्साइट भी उन् उन्हें काफी ज्यादा अच्छा भी लग रहा है अलु अर्जुन की तारीफ करते हुए उन्होंने कहा कि इस वेरी सिंपल एंड स्वीट अक्टर कुष्पा राज की शूटिंग का कुछ हिसा तेलंगाना के मोटो गुडेन विलिच में शूट किया गया है मूवी की पुष्पाराज की शूटिंग को काफी मुश्किल से पूरा किया जा रहा है अभी उसका कुछ हिस्सा शूट करना बाकी है बीच में 28 एप्रुल को अलु अर्जुन ने अपने ट्विटर अकाउंट से ट्वीट करके अपने कोविट पॉजिटिव होने की जानकारी भी दी पुस्ट कोन भी हो सकती है और दूसरी रुलीज डेट दशहरा फेस्टिवल या फिर 17 डिसेंबर के आज पास रखी जा सकती है तो वहीं पुष्पाराज का पोस्टर और टीजर अलु अर्जुन के बिर्थडे के दिन जुलीज किया गया था लॉंच पर अलुने अपने में बताया और साथ ही हिंदी में भी उनके कुछ शब्द बहुत-बहुत धन्यवाद और शुक्रिया ने हिंदी ओडियंस का दिल जीत लिया उनकी स्पीश के बाद से ट्विटर पर उनके फैन्स का उनके लिए प्यार बढ़ता ही जा रहा है और साथ ही नौदन साइज में उनकी फैन फालोइंग भी बढ़ती जा रही है हिंदी ओडियंस के बीच इतना अच्छा रिस्पॉंस मिलने के बाद अलु अर्जुन की बॉलेवुड में डेब्यू को लेकर बात चल रही है अलु अर्जुन ने अपने एक इंटर्व्यू के दौरान बताया था कि वो पुष्पा राज के इस मैसिफ प्री रूलीज सक्सर्स के बाद से ही नोने हिंदी इंडस्ट्री में अपना फैन बेस भी बना लिया है अलु अर्जुन हिंदी फिल्स को काफी ज्यादा पसंद भी करते हैं जहां बाकी तेलगू अप्टर्व अपने रीजनल इंडस्ट्र करता है फिल्हाल उनका फोकस अपनी साउथ इंडस्ट्रीज की अपकमिंग मूवी पर है सबसे ज्यादा उश्पा राज पर है अलु अर्जुन का बॉलिवोड में आजनीव कमर आने के लिए फिल्हाल कोई मूड तो नहीं है मगर जल्द ही वो बॉलिवोड मूवी में अलु अर्जुन की अपकमिंग मूवी पुष्पा में नजर आ सकती है सोसिस की माने तो श्रधा कपूर पुष्पा राज मूवी में एक आइटम सॉंग परफॉर्म करती हुई नजर आएंगी इस आइटम सॉंग के लिए उनसे पहले उर्वशी रौतेला और दिशा पतान जैसी टॉप प्रफॉर्मर्स को भी अप्रोच किया जा चुका है लेकिन श्रधा कपूर और प्रभाज स्टार मूवी साहो में श्रधा कपूर ने पॉलिवुड इंडस्ट्री में भी अपना नाम काफी बहतरीन तरीके से जमा लिया और साउथ इंडस्ट्री के फैंस की न प्रफॉर्मर्स के लिए एक हिंदी आइटम सॉंग तयार किया जा रहा है जिस पर शद्धा कपूर परफॉर्म करती हुई नजर आई इस सॉंग से नौर्थ हिंडियन सिनेमा या कहें तो हिंदी सिनेमा जगत के फैंस के बीच एक क्रेस पैदा करने की कोशिश की जा रही ह पैन इंडिया फिल्ब में अक्सरी चीज़े दिखाई देने को मिलती हैं जैसा की केजेफ के चाप्टर वान में भी मोनी रॉय गली गली सॉंग पर परफॉर्म करती हुई नजर आई थी जिसके बाद बॉलिवुट में हिंदी ओर्डिंस के बीच केजेफ चाप्टर वान क उनके ओरिजिनल सॉंग पर तवमन्ना ने परफॉर्म किया था और अब यह सेम फॉर्मूला पुष्पाराज में अपना कर फिल्म के फिल्मेकर से देखना चाहते हैं कि हिंदी सिनेमा में कितना क्रेज बढ़ पाता है इस मूवी का साथ ही साथ में ये भी देखना होगा कि कि ये सॉंग हिंदी सिनेमा में कितना जादू बिखेर पाता है हालाकि शदा कपूर ने इस बात को लेकर अभी तक कोई भी कान्फरमेशन नहीं दी है और ना ही फिर्मेकर्स ने इसके बारे में कोई बात की है फिल्म का फाइनल पार्ट अभी भी शूट होना बचा हुआ ह जो कि lockdown की वज़े से काफी डिले हो चुका है lockdown की वज़े से फिल्म के काफी main scene शूट नहीं हो पा रही है देखते हैं आखिर कब तक इस item song पर काम शुरू होता है और शद्दा कपूर इसमें main lead करती भी है या नहीं शद्दा कपूर पहले भी Bollywood में item songs पर perform कर चुकी है इससे पहले इमरान हाश्मी के एक film उंगली में शद्दा कपूर डांस रसंती गाने पर जूंती नजर आई थी और बाद में साहो फिल्म में शद्दा कपूर एक और गाना सैं या साइको सॉंग पर भी नजर आई थी जिसके बाद सॉंग North India और South India दोनों इंडस्ट्रीज में काफी पसंद किया गया था इस दार पुषपा राज में किस लोग में शद्दा के इस आईटम सॉंग पर पर परफॉर्म करती नजर आएंगी ये देखना तो हर किसी के लिए काफी इंट्रस्टिंग होने वाला है और अगर खास बात बताएं तो दोस्तो शद्दा कपूर के फैंस और हिंदी सिनिमा के लिए ये बात काफी ज़ादा बहतरीन और एक्साइटिंग हो सकती है और इसी वज़े से फिल्म को काफी फिल्म और काफी बज मिल सकता है तो आपका इस टेक्नीक के बारे में पुष्पा की बात कर ले तो उनकी फैंस करीब दो साल से इस पिक्टर का इंधिजार कर रहे हैं जब से इस पिन का पहला कोड़ से रिलीज किया गया था आने वाले दिनों में कुष्पा कर चलिगर भी रिलीज होने वाला है दोस्तों मैं आपको बता दू उस फिल में अलू अर्जुन की ओपविस्ट नाशनल फ्रस्ट कुष्मिका मांदेना नजर आने वाले है पुष्पा में विलिन की तौर पर पहाद फजिल नजर आएंगे साथ ही इस फिल्म को डारेक्ट कर रहे है इसको तुमार दोस्तों कुष्पा आज इतने जादा उलाइन लाइन में इसी लिए भी है क्योंकि इस फिल्म में घीड जौर पर अलू अर्जुन नजराने वाले हैं और अलू अर्जुन का स्टार्डम ही कुछ ऐसा है कि उसकी हर फिल्में लगातार चर्चा में बनी रहे हैं अगर कुष्पा स्क्सेस्पुल होती है तो उसका कुछ क्रेडिट अलू अर्जुन के मैसिज़ पॉपुलारिटी को भी जाएगा आज उने सीडियों में बात करेंगी कि आखिर कैसे अलू अर्जुन साउथ के सूपर स्टार बन गए और क्यों उन्हें साउथ का स्टाइलिश यंग आइटिन कहा दबता है अलू अर्जुन ने जादकर काम साउथ इंडस्ट्री में ही किया है अभी तक वो बॉल्वूर की पीसी फिल्म में अपना डेब्यूट करते हुए नहीं दिखे हैं तो हम उमीद करते हैं आने वाले जिनों में वो जल भी बॉल्वूर की किसी करने भी काम करेंगे फिल्हार मैं आपको बता दू उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा था अज़ चाइल्ड आक्टर विजयता फिल्म के साथ उन्हें बच्पन से ही आक्टिंग और डान्सिंग का शॉप रहा था और इसी वज़े से उन्हें कई आडविटाइजमेंट्स भी मिलने रखे इसके बाद अलू अर्जुन को उनकी पहली फिल्म मिली जिसमें उने लीड किरदार नभाया था और वो धी गंगोदु गंगोद्री पिक्चर लोहों को काफी पसंद आई और इस पिल्म ने अच्छा खासा बिजनिस भी किया था लेकिन अलू अर्जुन के करियर में तब से बड़ा टर्निंग पॉइंट तब आया जब उनकी फिल्म आर्या को रिलीज किया गया आर्या को अलू अर्जुन के कर वं कृषब कहा जाता था इस पिक्चर में उनके आपके में स्किल्स की काफी सिराखना हुई थी इतना ही नहीं आर्या पिक्चर के बार अलू अर्जुन को कई अवार्ड से नवाजा किया था जिसमें फिल फेर अवार्ड भी शामिल है अब बात करते हैं कि आखिर अलु अर्जन को साउथ का स्टाइलिश सूपर स्टार क्यों कहा जाता है तो दोस्तों मैं आपको बता दू साउथ इंडस्के में जितने भी चेहरे हैं उसमें से अग आट दिनों में अर्लु अर्जन की पिल्म कुश्पा रिलीन्ज होने वाली है इस पिल्म के लिए उनके तमाम पांव memory काफी excited है पुश्पा basically एक gang war film होने वाली है इस film में हमें ये देखने को मिलेगा कि कैसे standard good की illegal दस्करी की जाती है और कैसे अलू अर्जुन फिल्म की शुर्वाती दौर में एक खराब इंसान होते हैं लेकिन बात में उनके जिन्दिकी में काफी बदलावा जाता है आप कुश्पा के लिए कितने excited है हमें कमेंट चिक्शे में जरूर बताई है अलू अर्जुन की most awaited upcoming movie कुश्पा रांग जिसे सूकुमार ने जरेक्ट किया है चलही थीटर्स में अपना कमाल दिखाने वाली है पावजूद इसकी audience अपनी excitement control नहीं कर पा रही है इस movie से related बार कोई न कोई अफवा हर बार market में नजर आ दी है जिस वज़े से fans के एक नई fan theory बननी शुरू हो जाती है इस movie के लिए जहां टॉली वोड के highest paid actors में से एक अलू अर्जुन को कास्ट किया गया है तो वहीं इस movie के बाकी की कास्ट और क्रू भी film industry के top member से जुड़ी हुई दे बहुत बड़ा time span दिखाया जाएगा और इस fan को एक movie में पूरे तरीके से दिखा पाना मुम्किन नहीं है इसलिए hero डारेक्टर ने साथ मिलकुर ये decide कि पुष्पा को दो पार्ट में release किया जाएगा क्या आपको भी ये कुछ सुना सुना सा नहीं लग रहा है ना ऐसा नह पार्ट में release किया गया फिल्म के आखिर में फिल्म की backstory लाना और पूरी movie को reverse में ले जाना ऐसा concept पहली बार ही किसी movie के जरिये दिखाया गया है कहा जाता है कि गाना है तो movie सुपर ही और जहां इस गाने की पूरी production, top music director, producer और Oscar winning star के पास हो ऐसे में देखना दिल्चस्ट सबस्स इस movie को मिल पाती है लेकिन जैसा कि हम सब जानते ही हैं कि ये movie एक pan India movie होने वाली है तो सोचने की बात है कि जहां South Songs में इतने बड़े star को hire किया जा रहा है ऐसे में क्या इस song का Hindi में भी कोई dub version या new Hindi song भी launch किया जाएगा अगर ऐसा होता है तो इसे movie का Hindi audience के साथ काफ popular है पर उनके handsome hot looks और personality है काम बात हो गई है ऐसे में उनके poster में वही सेम लुक दिखा कर audience के भी इतना प्रेज पैदा नहीं होता जितना टॉलेवर के most dashing star Alloo Arjun अपनी upcoming movie के लिए काफी जादा excited है और पूरी team में बहुत जादा इस प्रोश है जहां high police course और complete security में इस film पर काम किया गया था क्या आप जानते ही कि international film ग्रीव और South के action scenes काफी जादा पत्म आते हैं और साथी के साथ शायद से international audience को भी लुखाने के लिए तुष्वा राज की camera handling के लिए चूस किया गया है पॉलिश camera man Miroslav two-bar present जिरा दोस्ते Miroslav पो इंडिया में PC Shriram of Poland का चाता है PC Shriram इंडिया के remote cinematic practice में एक है जो की most ही तहले को फिल हंदशी इसमें काम करते है Miroslav पे तहले क्या हमीदा भूधी जसको विक्रम कुमार ने direct किया था उसके लिए एंडिया आवर को इसमें काम कर चिके है उस फिल्म में Miroslav के काम से impressed होकर ही सुकुमार ने अपने upcoming फिल्म पुष्वाराज के लिए ने फायर गिया Miroslav भी फिल्म में हिस्सा बनने का ये मौका पाकर खुश नजर आ दिए और फैंस भी ये खबर सुनने के पात काफी जादा खुश ने लेकिन ये खुशी के पल जादा संगे तक नहीं घर पाई थी सूतरों के मुताबिक खबरों के अनुसार कुरुनों पैंडमिक की वज़ते वो बाफिस जा रही है और उन्हें रिप्लेज करने की बाते चल रही है बता दे कि अलु अर्चिन Miroslav के साथ काम करने के लिए काफी मिदाना एक्साइट है और ये एक्साइटन Miroslav के एफर्ट में भी दिख रही थी इस ट्रावल जोन में रखा हुआ है ये एक्सेट फिल्म पर गहरा अज़र डाल सकती है क्योंकि फिल्म के टीजर से भी फिल्म का गहराई और फिल्ट का काफी परत चलता है अब क्या निव क्राम्रामन इस लेवल को मैच कर पाएगा? तेल्व पुसिनमा में आज़र फॉल्म चिनमाटर्ग्राफर्स को अप्रोच करने के ट्रेंट चलता है जिससे फिल्म की विज्व वॉलिटी और तामे इंगेश पर सामे आती है अभी सब्सक्राफर्स किनमाटर्ग्रावन अपना कहाँ दिखाज प्रेट्पू फिल्म्स में जिहां पूस्तों इससे पहले ये खुशिश कुश्पा राज के लिए थी कोई धील लेके सब्सक्राफर्स नहीं हो पाई अब क्या नया काम के आपका बॉलिग्राफ स्टूडियोज में अलु अर्चिं की अपकर फिल्म खुश्पा ने अपनी एनाउच्पन के बात से भी मीडिया में संसमी मचा रखी है कभी फिल्म की हिरोई तो कभी फिल्म का विल्म कभी फिल्म की दो पार्ट तो कभी फिल्म का गाना फिल्म आई दिंग कीसी न किसी कारण से हेड़्लाइंज पर रहती ही है इंसारिय DANEJ की इंफोमेशन को हम आपको अपनी पिछ्ली विडियो से में देखी चुके थे लेकिन आज हम वो बेसिक इंफोमेशन शेयर करेंगे जिसना जवाब तो सब चानना चाते हैं लेकिन फता किसी को नहीं है ऐसी कौन सी सीक्रेट खबर जान देगे हैं हमारी वीडियो को एंड तक देखें और अगर आपको मारा वीडियो पस लाइक जिसे लाइक और शेयर करना दो कुलना हुदे जब से को इनकी अनॉंस्मिन हुए है एक सवाल में सब के मन में भयकर रहे हैं आपे फिल्म का नाम कुछ और क्यों नहीं क्या इसके बीचे कोई सीक्रेट वजा है इस बारे में कई क्योरी भी देखें कुछ के अपॉडिक खुष्पा फिल्म में अर्जुन की मा का नाम कुष्पा हो सकता है जित्सों बहुत प्यार करते होंगा और उजुन की मौत के बार लिए इसलिए हमकी यादों को हमेशा अपने साथ रखने के लिए उनोंने अपना नाम कुष्पा की रखने के लिए तो कुछ का कहना है कि क्या पता ये लीडिंग लेडी रश्पेका का नाम सेकुलेशन की हद तो तक तक होगी जब उनने ये कहा कि क्या पता डिडिक्टर सुपम और राजश्पिता के बड़े फैन इसलिए लिए लिग नाम रख दिया गया यूनों कुष्पा आएकुरी दियर पर हमने ये गुत्की सुलजा ही ली अक्चिली इस नाम के पीछे बड़ा ही सिंपल सा कारण है जितना डीप में जाकर फैन्स के सोचा उतनी मेहनत मेकर से नहीं की फिल्म में अल्लु अर्चिन के कैरेक्टर के नाम खुष्पक नारायन रखा गया है जिने सब प्यार से खुष्पा बुलाते हैं और इसी वज़ए से फिल्म के लिए इस टाइटल को चुना गया आफ़ और पूरी कहानी इस गिर्दार के इस गिर्द दूही दी बताते हैं कि इससे पहले फिल्म का नाम सेशा चल्लम रखा जाने बाला था तो कि ये पूरी कहानी सेशा चल्लम में प्रॉमेरेंट स्मगलिंग पर बेस है अगर ऐसा होता तो खुष्पा और केजियेट में एक और सिमिलारिटी हो जाती है क्योंकि KJF का भी ये नाम इसे रखा गया तो कि पूरी कहानी इस पर बेस थी KJF पर इसका राज होगा शायद इसी चीज को वोईट करने के लिए तूकर मार ने सेशा चल्लम को फुष्पा कर गया इसे फिल्म का टाइटल काफी कैसी भी हो गया और और इंक्लूसिवी और करियोसिती लगाने वाला हो गया है ये तो हमारी इसे फांस के लिए बेहत खास हलो नमशकारादाब सब्सक्राइब सभी का बॉलिकराद स्टूरियोज में और मैं हूँ आपके साथ नुशकतियागी तो दोस्तों बात करेंगे आज की फांस के बहुत ज़ादा फेवरेट और मोस्ट आइलेशन डाशिंग अक्टर अलु अरजन की मोस्ट एंटिसिपेटड मुवी पुषपराज के बारे में दोस्तों पुषपराज का टीजर जब से रिलीस किया गया है और अपने बोधे पर टीजर के सक्सेस्फुल लांच पे जब से अलु अर्जन ने अपने इन फैंस और अधर स्टेट फैंस के लिए इंग्लिश में स्पीज देते हुए और हिंदी में उनके लिए कुछ शब्द कहते हुए उन्हें धन्यवाद कहा है और इतने सबोर्ट के लिए उनके शुक्र गुजार हुए है तब ही से ही दोस्तों नौर्ट साइड में भी अल अरिया टू और ये बास अभी जानते हैं कि स्टाइलिश आक्टर अलु अर्जन को आर्या मुवी ने रात और रात सूपर सिंसेशन बना दिया था दोस्तों पुछ पराज को लेकर हर दीन एक मांगेट में नई अवा सुनने को मिलती है मुवी की स्टोरी लाइन एक रियल पोस्टेशं को देगर अलु अर्लब अर्जन के असुमचिंश लगाये जारही है ट्वीटर पर एक पोस्टे को लेकर एक फैन ने अल्लब रोल होने की बात कहीं थी दोस्तों इस बात पर अभी तक डिरेकटर सुखमार ने कोई भी क्लारिफिकेशन नहीं दिया है कि आखि बादनी को उनकी गांग में डॉन बनाकर भेज दिया तो दोस्तों कुछ ऐसी ही खानी इस बार पुछ पर आज में रिपीट तो नहीं की जाएगी स्ट्रॉंग यूमर्स की बात की है कि अलू अर्जन का दूसरा रोल आजब बिसनिसमेन होगा अब दोस्तों हो सकता है कि उस बिसनिसमेन की सचाई पता लगने के लिए लॉरी ड्राइवर अलू अर्जन को बिसनिसमेन बनाकर माबेज दिया जाया जहां से उनके दंदे को अपरेट किया जाता हो और अब दोस्तों रियूमर्स में कितनी सचाई है वो तो अब फिल्म मेकर्स क्लियर करेंगे तब ही पता चलेगा वंडर मुवी रिलीज होने का तब तक इनतजार करना पड़ेगा सबी को और दोस्तों इन सबी खबरों से अलू अरजन के फैंस काफी जादा एक्साइड़ हो रहे हैं आप दोस्तों बात करें कि अगर अलू अरजन अपने फैंस के लिए कितने खास क्यूं है तो इसका जवाब आप जल्द ही खुछ समझ जाएंगे दोस्तों एक इंटर्व्यू के दरान अलू अरजन ने बताया कि फैंस के साथ साथ मूवी इंडास्टी के आक्टर्स का कनेक्शन बहुत जादा स्टॉंग रहता है दोनों ही दूसरे से इंटर कनेक्टेड होते हैं और फिल्म स्टार फैंस के बिना कुछ नहीं है इसलिए साथ में देगा जा सकता है के अलूर जिनकी फैंट फॉलिएंग काफी जादा बड़ी है अपने क्लोस फ्रेंड और साथ ही साथ उनके फैंट के फिनरल में वो खुद उनके घर गए थे बॉलिवड स्टार्स या आक्टर्स के मुकाबले उने फैंस के साथ ज्यादा कनेक्टेड रहते हैं और यही वज़ा है कि नौर्थ इंडिया में भी साथ आक्टर्स के इस नेचर की वज़ा से उनकी लॉक्बस्टर फिल्में रिलीज करने वाली थी लेकिन COVID-19 के चलते अभी अपनी तेह तारिख में रिलीज नहीं हो पाईगी फिल्म का इंतजार करने फैंस को अभी 3-4 महिने और इंतजार करना है क्योंकि 99% यह फिल्म 17 दिसेमबर 2021 को ज़रूर रिलीज होगी इस फिल्म की कहानी को लेकर भी काफी सारे रूमर्स पैल रहे थे सब अपने अपने तरीके से कहानी अजियूम करने लगे थे लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दू शरवात में अलो अर्जुन एक बिजनसमेन के रोल में नज़र आएंगे अलो अर्जुन अपनी अपकमिंग फिल्म पुष्पा को पैन इंडिया सुपर हिट बनाने के लिए क्या-क्या तैयारिया कर चुके है कौन होने वाला है इस फिल्म में विलन क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते हेलो फ्रेम्स आप देख रहे हैं पॉलिग्रास स्टूडियो में हूं सोनी कजयल अलु अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा की भयंकर बस बन चुकी है और पहली बार अलु अर्जुन हमें सीधा बड़े परदे पर नज़र आएंगे अब तक जब हम उन्हें टीवी में देखते थे उनकी फिल्मों को फोन पे देखते थे लेकिन आप ठीटर बोला मज़ा लेना होगा तो मज़ा तो आएगा ही इसके अलावा आपको बताते कि अलु अर्जुने भी कमर कसली ह है और उन्होंने सोचा है कि वो जम कर प्रोमोशन करेंगे जो कि हमने कहां भी था कि अगर इसका प्रोमोशन अच्छे से हो गया तो यह बहुत जादा सूपर हेट रहेगी क्योंकि जो हिंदी और बार बार इन्हें खबरे देनी परती है का फिर्म रिलीज हो रही है तो प् प्रिया टीम उन्होंने रखी है जो कि आप सारे इवेंट और गनाइस करने वाले हैं प्रोमोशनल इवेंट साथ ही जितने भी यह बॉलिबुट के चैनल है उन्में इंट्रिव्यू देते हुए नजर आएंगे अलु अर्जुन साथ ही आपको बता दे कि एक खबर ये भी आपको बता दे कि फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत तगडी है रश्मे का मंदाना इसमे निजर आने वाली है विजह सेतु पती है और विलन का नाम भी रिवील कर लिया गया है सूरिया जो की अलु अर्जुन के साथ और भी फिल्मों में नजर आ चुके हैं तो वो विलन का किरदार करने वाले हैं साथ ही सुकुमार इसे डारेक्ट करने वाले हैं जो कि अलु के साथ पहले भी काम कर चुके हैं तो बहुत सारी जोडियां रिपीट हो रही है एक साथ से लगाया जाए और सेंडल वुड जो लकडी है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाए साथ ही उनके हाथ में स्टील के घड़ी है जो के एटीज के दौर में पहनी जाती थी तो उसी टाइम का ये दिखाया जाएगा आंदर प्रिदेश के जंगलों में फिलहाल इसकी शूटिंग चल रही है और बहुत कुछ खास है जैसे की अलु अर्जुन का लुग जो की कु अर्माल मचाते हुए नजर आएंगे फिल्म में अक्शन बहुत भरपूर होने वाला है तो दोस्तों आपको कितना अंतजार है अलो अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा का ये जरूर बताएगे और ये नॉर्थ में कितना बड़ा धमाका मचाएगी आपको क्या ल इतनी सी बात के लिए इतना वालेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किंता कम गिंकर मारने के लिए ये पोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है अलो अर्जुन के अपकमिंग फिल्म पुषपा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है क्या ओपनिंग रह सकती है पुषपा की वर्ड वाइट कलेक्शन क्या रहेगा और कितने बज़र में बनाया जा रहा है पुषपा को हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉलिग्राफ स्टूडियो मैं हूं सोनी कज्वाल बात करेंगे साउथ के स्टाइल स्टार अलू अर्जुन के जिनकी अपकमिंग फिल्म है पुश्पा और बहुत ज्यादा बज इस फिल्म के लिए बन गया है जब से उनके लोक शेयर क रगदी है और जिसने भी लीग किया है तस्वीर उसके पीछे उन्होंने लोग लगा दिया है कि आखिर कौन ऐसा कर रहा है क्योंकि वो इसे सीक्रेट रखना चाहते और एकदम से धमा का मचाना चाहते है इसके लावा आपको बदा दे पुश्पा का बजट भी हाई रखा है कि अच्छी खासी ओपनिंग देगा हिंदी की अगर हम बात करें और हंड्रेट परसेंट ओक्यूपेंसे रही थेटर्स में अगर पैंडेमिक सही हो गया एकदम और लोग आने लगे थेटर्स में तो ये फिल्म हिंदी में 25 करोड का ओपनिंग आराम से देगी ये 30 करोड अब हो सकता है और साथ करोड का अगर हम बोले अलग बहर से जो बाद visitor हो रही है उससे सिक्स्टी करोड ये उक्यूपाइं कर लेगी इतना कलेक्शन ये कर ही लेगी खाली हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में ये टॉटल ऑवरौल क्लेक्शन की बात करें तो दोиля सो धाई सो करोड ये फिल्म आसानी से कमा लेगी वर्ड वाइट की बात करें तो 20 करोड 방송 करेगी पहले दें तो इस हिसाब से लाइफटाइम कलेक्शन के बात करें तो 500 करोड की कलेक्शन आराम से पुश्पा कर लेगी इससे जादा भी हो सकता है क्योंकि अलू अर्जुन के जो फिल्मे है उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और वर्ड वाइड भी उनकी फैन फॉलिंग बहुत जादा अच्छी है तो इस तरह का और तोड़ देता है व्यूस के मामले में भी और फैन फॉलिंग काफी तगड़ी है इसके लावा उनके अपॉजट इसमें रश्मी का मनाना दजर आने वाली है और इनकी केमिस्ट्री और लेडी बहुत जादा पसंद की जाती है फिल्मों में तो दोस्तों इतना तो ये त और फिल्मों में भी नजर आ चुकी है तो आपको क्या लगता है कितना करोड का ये कलेक्शन कर लेगी और कितना इंतुजार है इस फिल्म कानी अपने किस नहीं अंदाज से चौकाने वाली है रश्मी का दर्शकों को क्या इस नए के दार से बदल जाई अभी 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 अलो अर्जुन की फिल्म पुष्पा की शूटिंग क्या थी बड़ी वजह इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिग्राफ स्टूडियो में आज इस वीडियो में हम फिल्म पुष्पा से जुड़े कुछ न के लिए तो क्या पैयार हैं उन्हें एक ऐसे रूप में देखने के लिए जिसे शायद ही पहले आपने देखा हो रश्मे का जल्द ही अलो अर्जुन की हिरोईं बनने जा रही हैं दोनों की ये साथ में पहली फिल्म होगी फिल्म का शीर्शक है पुष्पा जो फिल्म में के किरदार का नाम भी रहेगा और ये फिल्म आंदरप्रदेश की जंगलुक से लाल चंदन की स्मगलिंग की कहानी पर आधारे थे अलो अर्जुन का बीहर लुक लुक पहले ही सोशल मीडिया पर काफी चर्चे में रहा है अलो अर्जुन जिन्होंने बच्पन में ही अपन किरिक पाची से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बाबु के साथ सरीलेरू निक्की वेरू और भीशमा जैसी ब्लॉक बस्टर फिल्म में दी फिल्म पुश्पा में रश्मिका के किरदार की बात करें तो ये पहली बार होगा जब रश्मिका ऐसे अफ़ दिखेंगी हमेशा ग्लामरस अंदाज में देखी गई अभी नीधरी अब करनी जा रही है गाउ की गोरी का किर्दार फिल्म में वे गाउव की एक गड़ी बलड़की अंदाज दिखेंगी जिसके लिए उन्हें नॉन ग्लामरस रूप में दिखाया जाएगा रश्मिका औ अब कंणर ब्यूटी भी चल पड़ी है तमिल सिनिमा की तरफ जल्दी रश्मिका तमिल फिल्म सुल्तान में कार्थी के साथ दिखाई दे सकती हैं और क्या आप जानते हैं शॉइद कपूर की अगामी फिल्म जोसी में प्रुणाल ठाकों से पहले रश्मिका को फिल्म में मु दिल दे चुके सनम और देवदास से बदला वहीं दिपेका पादुकौन के फिल्म गोलियों की रासलीला रामलीला बाजिराव मस्तानी और पदमावत ने दिपेका के करियर को ऐसी किक दी जो शायद सल्मान अपनी फिल्म किक में न ढून रहे थे वहीं अब संजलीला भंस अपनी नई फिल्म के लिए हिरोईन ढून रहे हैं और यह खोज शायद अब रश्मिका पर आकर रुक गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या शीर्शक के साथ आईगी अभी तक बताया नहीं गया है अलु आर्जुन फिल्म पुष्पा के डारेक् सुकुमार, अलुवार्जन और रश्मिका के बीच एक ऐसी कड़ी है जिसने चारों को जोड के रखा है और यह फिल्म के म्यूजिक डारेक्टर देव श्री प्रसाद हैं जिन्होंने कई तैल्गू हिट गाने दिये हैं वहीं आपको उर्वशी रोटेला का गाना डैड़ी डारेक्ट किया है एक इंटर्व्यू के दोरान न्यूजिक डारेक्टर देवी श्री प्रसाद रश्मिका की नकल करते हुए भी देखे गए वही फिल्म से जुड़ी खास बात यह है कि फिल्म की शूटिंग एक बार फिर रोग दी गई है फिर फिल्म की शूटिंग काफी भी कि शुरक्षा और साथ धानियों को ध्यान में रखते हुए निर्माता उने जन्वरी तक शूट स्थागित करने का फैसला किया है तो क्या बनेंगी रश्मी का भंसाली की हिरोईन कहीं फिल्म पुष्पा कीजी एफ टू से क्लाश तो नहीं करेगी आपको क्या लगता है ह हमें अपने जवाग कमेंच करके जरूर बताएं वहीं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें हमाया चानल बॉलिगराच स्टूडियोज को इस वीडियो की स्क्रिप्ट सिम्नल अलो अर्जन स्टारर पुष्पा फ साथ इंडियन सिनेमा अपनी बेहतरिन फिल्म्स के साथ तेजी से पॉपलिर्टी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेन करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एंटर्टेनिंग स्टोरी और फिल्मेकिंग के हर एक एलिमेंट को बड़ी-बड़ी से फॉलो करना फिर चाहें वह सिनेमेटोग्राफी हो एक्टिंग एंडिरेक्शन एंड फॉर्द मेटर बजेट हो इस एफर्ट का रेजल्टेन है कमाल का सिनमा जिसके काफी चाहने वाले हैं तो हम सेफली यह कह सकते हैं कि कॉंटेन के मामले में अब बस बॉल्यूट ही न अलग लेविल्स पर पहुच चुके हैं इधर उदर ज्यादा ना भटक के सीध्यात हैं मुद्दे पर स्टाली स्टार अलु अर्जुन की और कनाडा क्रश रश्मी का मंदाना की मच अवाल्टेट फिल्म पुश्पा रिलीज होने जा रही है और एस एक्सपेक्टेड इस लेविल्स फिल्म की एंटिसिपेशन आस्मान छू रहा है फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो यह होगी रेट सैनलूट की तसकारी पर बेस्ट जिसमें अलवर्जन इसी धंदे में काम कर रहे हैं एक लौरी ड्राइवर होंगे अफसोस प्लॉट के बारे में हमें इस कमाल की स्टोरिस निकाल के सामने आ रही है तो देर की इस बात की आये डाइव लगाते हैं कुछ ऐसी ही फिक्शनल टेल्स में जो फैंस की देन है पहले एक स्टोरी जो काफी दिनों से इंटरनेट के चकर लगा रही है वो है कि फिल्म की फीमेल लीड यानी रश्मी का मंद अब अपना हीरो बदला लेने के लिए रेट सेनल उट की तसकारी करने वाला लोरी ड्राइवर बन जाएगा फिर इसके बाद तो स्टोरी पूरी प्रतिशोत की जुआला टाइप बन जाएगी जहां वो मौत का बदला लेने में लग जाएगा इस फिल्म के फर्स पोस्टर के केरेक्टर की तो पहले से शादी हो चुकी है पर इसमें कॉंफ्लिक्ट होगा अर्जुन की बहन के साथ जिसका हो जाएगा मर्डर अब अलु मर्डर का पता लगाती हुए फॉरंसिक रिपोर्ट की मदद से इस कॉंक्लुशन पर पहुचेगा कि बंदा कोई ऐसा है जो रह को इसलिए मारा होता है क्यों इस धनली का पता चल जाता है अपने फॉर्स प्रोजेक्ट पर काम करते हुए तो एन में होता है घुमासा नियूद और विलेंग की हार के साथ स्टोरी समाप बस यहीं नहीं बलकि स्टोरी को लेकर जितने मौ उतने बाते है पर असली स्टोरी कब रिलीज होने चारे अलु अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुषपा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपकी एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुषपा की खास बाते हेलो फ्रेंड्स आप देखने हैं बोड़ी ग्राफ स्टूडियोज मैं सोनीका जयाल आप अपने सूपस्टार को बड़े पर देखने के लिए क्योंकि साउथ समेत नॉर्थ में भी अलु अर्जुन की तगडी फैन फॉलोइंग है मेकर्स वारा अलु के जनम दिन के मौके पर अलग अलग भाशाओं में फिल्म का पहला लुक भी शेयर किया गया था जिसमें की अल प्रतिशील ने हैदर, मॉम, 102, नॉट आउट, ठाकरे, शिवाय, हवाईजादा, हाउसफुल 3, बहुत सारे फिल्मों में मेकप आर्टेस्ट वो रहे हैं जादू चलाया अपने मेकप का और इस फिल्म में भी उनको लोक देने के लिए प्रतिशील बहुत जादा मेहनत करी है उन्होंने और ये लोग सामने भी दिखता है अब तक बहुत सारे लोग शेयर किये गए है लेकिन जो अब बात निकल के आ रही है वो सीधे रिलीज डेट के लिए है दोस्तों क्योंकि अलो अर्जुन ने हाल ही में आज ही अनौन्स कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर श पोस्टर है वो शेयर किया है और पीछे से आप देख सकते हैं और लोगों के हाथ में भी कुलाडी है अलो अर्जुन बहुत ही अग्रेसिव मोड में नजर आ रहे है और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथ ही अलो अर्जुने से कैप् पुष्पा एक एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है और इसे डारेक्ट कर रहे है सुकुमार जो कि अलो अर्जुन के साल आर्या और आर्या 2 में भी उन्हें डारेक्ट कर चुके है फिल्म में अलो अर्जुन के अलावा आपको विजय सेतु पती प्रकाश राज जग पती प्रिश्ट भूमी काउं में नज़र आएंगे यह फिल्म लाल चंदन यानि की सैंडल वुड जो लकडी होती है उसकी तसकरी पर अधारित है फिल्म की प्रिश्ट भूमी सेशा चलम के जंगल के इर्दगिर्द गूमती वही नज़र आएगी यह दक्षरी आंधर प्रदे नीचे कमें सेक्शन में जरूर बताएगा फिल्हाल पता ही चल गया है 13 अगॉस को यह फिल्म रिलीज होने वाली है तो आप कितने एक्साइट है इस फिल्म के लिए जल्दी से लिग डालिये नीचे कमें सेक्शन में और इसी तरह के दूसरे बॉलिवुड टॉलिवुड अपडेट्स के लिए सुकुमार ने अपना डिरेक्शनल डेब्यू 2004 में फिल्म आर्या के द्वारा किया था और यह फिल्म काफी सूपर हिट हुई थी जो कि उनके सक्सेस का बहुत बड़ा कारण भी बनी थी फिल्म में बतौर लीड अक्टर अलु अर्जुन और रश्मिका मंदाना को लिया ग फिल्म पुष्पा का म्यूजिक देवी प्रसाद स्कॉरिंग के तहट रिलीस किया था फिल्म पुष्पा को 13 अगस 2021 को रिलीस करने का स्केडियूल किया है फिल्म को तेलगू, तमिल, मल्यालम, हिंदी और कनेट वर्जिन में डब्ड किया जाने वाला है जानवरी 2020 में पह प्रजेक सरेलेरू, नेकेवारू फिल्म को साइंग किया था ज İsपा कre टार्यग डिल्म पुष्पा' फिल्म फटल करते साथ में के ट इस्तरी रहा ह्डर करें , आपको बता देकि को क्यतаноरा गया है अकटोबर 2019 में डिसेंबर 2019 में डारेक्टर सुकुमार ने टेस्ट शूट परफॉर्म किया था के एथी रापिडली फॉल्स पर फिल्म पुश्मा का फर्स स्केडूल केरला में ही शूट किया गया था फिल्म को कोविड नाइंटीन पैंडमिक की वज़ा से हॉल्ट कर दिया गया था फिल्म की शूटिंग दुबारा स्टार्ट करी गई थी 10 नवेंबर 2020 में विजे सेतुपती बहुत चचा में थे दि आंटेगोनोजिस प्ले करने के लिए और जैनवरी 2020 में फिल्म का पार्ट बन गए रश्मिका मंदानल को एपरिल 2019 में आज़ लीड आक्टर कास्ट किया गया था और जगापती बेबी और प्रकास राज को की रोल स्किल करने के लिए फिल्म में कास्ट किया गया था आपको बता दे कि जलाए 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतु पती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया है उनकी साइटिंग डेट इशूस की वज़े से कन्नडा के फेमस आक्टर धननजे को पाइवटल रोल के लिए कास्ट किया गया था निवेंबर 2020 में जब फिल्म पुश्पक की शूटिंग फिर से शुरू हुई थी तब सुनील को सपोर्टिंग रोल के लिए कास्ट किया गया था बस फिल्हाल अज इस फिल्म के लिए इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक और शेयर करना ना भूले और हमाई चैनल बॉल्ट्रैस वीडियोस को सब्स्राइब भी जरूर करें हम जल्दी लौटिंग एक नई फिल्म और नई अपडेट के साथ आज की स्कृट्प्राइटर है रुशाइड इतनी सी बात के लिए इतना वालेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किंता कम गिंद कर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है एए स्वर मैं असा ही हूँ भूख लगती है तो पेट बर खाता नीन दाती है तो जी भर सूता और कुछ सा आता है तो प्रॉब कर लगता प्रॉब कर दोड़िए प्रॉब कर लगता थे विए बर खाता है तो प्रॉब कर दोड़िए यह कोई प्रॉब कर दो जूब कर दो अए क्या पुश्पा से करने वाली है रश में का मंदाना बॉलिवुड में अपने करियर के शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉंट्रिबूशन बॉलिवुड को रश में का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा आप सभी का स्वागत है हमारी चैनल बॉलिग्राश वीडियो में तो चलिए शिरू करते हैं आज की वीडियो तो दोस्तों आपने ये तो अभी अभी जरूर देखा होगा कि साउथ इंडियन फिल्म इंडास्ट्री के कई फिल्म में पैन इंडिया रिलीज यानि की अपने औरिजिनल भाशा के साथ- प्रदक्शन करन जोहर के धर्मा प्रदक्शन ने किया था उसके बाद बाहुबली स्टार प्रभास की प्रभास की वाज़ा से उनकी फिल्म साहू को भी एक पैन इंडिया रिलीज मिला फिर उनकी आने वाली फिल्म में राधे शाम और आधी पूरुष और साथ में नाग एक्ट्रिस ने कई बार बॉलिवुड में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे कि श्रीदेवी जया प्राडा एश्वर्या राय असिन दिपिका पादुकौन तापसी पनू जैसी को जभी नेत्रिया अमाब सफलता पा चुकी है बॉलिवुड में वही सिल्क स्मिथा सौंदर्य, काजल अगरवाल, त्रिशा कृष्णन, जैसी अभी नेत्रिया ज्यादा काम्याबी नहीं हासिल कर पाई हाला कि वो सब साउथ में बहुत ही बड़े सितारे हैं अभी अभी साउथ में विजे की फिल्में बहुत प्रसिद हो रही है और साथी साथ विजे के हमाता है रश्मिका मंदाना को पिछले साल नैशनल क्रश का टाइटल मिले था यह क्राश पहले दिशापार्टनी गश्वास अब रश्मिका मंदाना एक बड़े-बड़े हीरो्स के सांग काम करके अपने कारियर ने रावर और कानड में फिल्मी कारियर को मजबूत बनाने के बाद अब वो हिंदी फिल्मों में भी रंग जमाना चाहती है कुछ दिनों पहले उन्हें RSVP मुवीज की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनु ओफर हुई थी RSVP के सारे फिल्में और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हां कह दिया था इसमें उनके ऑपसिट अपने बॉलिवुद डेब्यू को और भी मजबूत बनाने के लिए एक बड़े हीरो के ऑपोसिट फिल्म ढूंट रही थी और इसी वक्त उनके कानों में अलु अर्जुन की एक फिल्म आई अलु अर्जुन के साथ जब उन्होंने का मन बना लिया तो उनकी ख्वाइश प हैं केवल रश में का कि उस ख्वाइश की वजा से चली दोस्तों साउथ फिल्म के अलु अर्जुन इस वक्त फिल्म इंडस्टी की सबसे चर्चित अक्टर है उनके पिछले फिल्म अला वैकूंट पूरम के धुवाधार सक्सेज में उन्हें पूरी दुनिया में यानि की फूरे देश में चर्चित कर दिया है वहले है जो पैन इंडिया रिलीजस होनेवाली है इस फिल्म को मिकर छ्만लिक त्मिली से और मलीयालम लैंग्विज में ुर्यलीज कर रहे हैं ऐसे में एक्टर को लेकर खबरों का बाजार लागातारगर्म है अब अलू अजुन के जुड़ी एक और जिल्चस खबर सामने आ रही है जिसे सुनकर उनके फैंस का क्रेश साथवे आस्मान पर पहुँच जाने वाला है अलू अजुन ने हाली में केजी अफ डारेक्टर प्रशान नील के मुलकाद की है वो हैदराबाद में आज प्रशान नील के डुक्तर के बाहर स्पॉर्ट की गए यहां उन्हें देखने के लिए लंबी लाइन लगी थी अलू अजुन ने वहां से निकलने के बाद हजारों फैंस को हाथ लाकर अभी वादन किया अलू अजुन ने फैंस को इस तरह से उन पर प्यार बर्टानी के लिए धन्यवाद भी कहा जिसके बाद वो ऑफिस के अंदर चले गए इसके बाद से खबरों का बाजार गर्म है कि अलू अजुन और प्रशान मिल की ये मुलकात किसी आने वाले प्रोजेक्ट पर बात करने को लेकर है इस खबर से अलू अजुन के फैंस में भारी प्रेस है वेल आपको बताते कि प्रशान मिल की केजियास टूड बनकर तयार है और जल्दी क्येटर में पहुशने वाली है इसके बाद वह प्रभास की आने वाली फिल्म केलार को पूरा करने की कोशित में प्योटे होंगे फिल्म हिंदिनों स्टेज पर है क्या इसके बाद प्रशान मिल अलू अजिर्शन अग्री फिल्म की तैयारी करेंगे इस जवाल का जवाब उमीद है कि जल्द मिलेगा वेल दोस्तों आपका क्या कहना है इस मीटिंग के बारे में नीजे कमिंग बॉक्स में अपनी राइश क्या बॉलिवोड में भी एक सूपस्टा बनना चाहते हैं अलू अर्जुन और क्या बॉलिवोड में अपने कदम जमाने का इरादा है इनका तो आईए जानते हैं अप सभी का इस वीडियो में स्वागत करती हूँ जहां आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुष्पागे तो आप लोगोंने मैं नौर्थ इंडियन वादो से सवाल कर रही हूँ आप लोगोंने भी साउथ इंडियन फिल्मे तो जरूर देखी होंगी पूरे साउथ में पूजा जाता है उन्हें वो रिकोगनीशन उस लेवल का रिकोगनीशन बॉलीवूड में नहीं मिल पाता है दोस्तो आप सभी को एक मज़े की बात अगर मैं बताऊं तो वो ये है कि रजनी कान्थ को पूरे साउथ में इस तरीके से पूजा जाता है कि जब भी उनकी फिल्म रिलीज होती है तो वहाँ पर पूरी नेशन वाइड हॉलिडे डिक्लेर कर दी जाती है जी हाँ और साउथ इंडियन फिल्मों का बिजनेस जरा बड़ा है यहाँ पर बॉलिवुड में भी इन फिल्मों को बहुत ज्यादा देखा जाता है तो जब साउथ के मेकर्स ने ये देखा कि लोग फिल्मों को इतना प्यार कर रहे हैं तो उनोंने सोचा कि क्यों ना इन फिल्मों का हिंदी डब करकर रिलीज कर दिया जाए क्यों ना इन फिल्मों को सिनमा घरों में एज हिंदी डब रिलीज कर दिया जाए एसे में हम साउध की इन फिल्मों का मज़ा अपनी चुनी हुई भाषा में अपने पास के नजदी की सिनमा घरों में भी देख सकते हैं तो इसी बात को ध्यान में रखकर बाहुबली फ्रेंचाईज और KGF फ्रेंचाईज ने फिल्मों को डब करकर सिनमा में रिलीस किया है और यहां तक कि साहू जैसी फिल्मों में हिंदी आक्टर्स को भी लिया गया है साउथ के मशूर अक्टर अलू अर्जुन अभी तक इस सब को नोटिस करके आ रहे थे वैसे तो उनकी ओडियंस, तमिल ओडियंस, तननड ओडियंस यही सब लेकिन अब वो अपने इस टागेट को बदरना चाहते हैं हाग히 में एक इंटर्व्यू में अलू अर्जुन ने बॉलिवूड की तारिफ थी, उन्होंने कहा कि उन्होंने बॉलिवूड एस्पिरेशनल लगता है अगर उनको कभी उरी जैसी फिल्म ऊफर की जाए तो वह उस फिल्म को जरूर करना चाहिए यहां तक कि उन्होंने ये भी कहा कि तमिल फिल्म अर्जुन रेड़ी ऐसी फिल्मों में वो काम नहीं करना चाहते हैं इसलिए वो अब कुश्पा को पैन इंडिया रिलीस दिलाने वाले हैं जिसकी वज़ा से वो फिल्म बॉलिवुड में रिलीस कर दी जाएगी तो अब ये देखना बाकी होगा कि कितने तेजी से अलू एंट्री मारते हैं बॉलिवुड के मारकेट में और आप लोगों को क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा तब तक के लिए हमारे चानल बॉलिवॡ स्टूडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मैं जैनी शाहनवाज लेती हूँ आप सभी से विदाथ क्या अलू अरजण की फिल्म पुष्पा में होने वाली है उर्वशी रौतेला क्या होने वाली है पुष्पा के खास बाते कब तक ये फिल्म रिलीज होगी है हेलो फ्रेंड्स आप देखे हैं बॉलीक्रास स्टूडियो मैं सोनी का जयार पुष्पा की लगातार अपडेट हम आपको देते ही रहते हैं एक और अपडेट सामने आई ये पुष्पा की और इस फिल्म में एंट्री हो चुकी है उर्वशी रौतेला की जहां उर्वशी रौतेला जो की होड एंट स्टनिंग है बॉलिवड डीवा है और अब उनका एक आइटम सॉंग होने वाला है पुष्पा में बहतरी डांस तो उर्वशी करती ही है साथ ही उनके जो लोक्स है वो वाकई कातिलाना है और आपको बता दे पुष्पा जो फिल्म है उसका हाल ही में शूर शूरू किया था अलू अर्जुन से से भी बहुत सारी तस्वीरे लीक हुई थी और जब लीक हुई थी तो सुकुमार जो की इस फिल्म के डिरेक्टर है वो नहीं चाहते कि कोई भी तस्वीर सामने आई इसलिए उन्होंने टाइट सिक्यॉरिटी कर कि सेट से कोई भी तस्वीर बाहर ना जाए वो बहुत बड़ा सर्प्राइज देने वाले है इस फिल्म के जरीए आपको बताते इस फिल्म में अलू अर्जुन का जो लोक है वो काफ़ी कमाल का है अलू अर्जुन के इसमें करली है नजर आ रहे है और चेक शॉट नजर आ हैं भूमिका में नजर आने वाले हैं वो पुलिस का करदार कने वाले है और शायद अलू अर्जुन कैसे बचते हैं उनसे ये सारी कहानी होगी रश्मी का मंदाना अलू अर्जुन के अपॉसिट इस फिल्म में नजर आएंगी वहीं आपको बता दे अलू अर्जुन की बड़े परदे का अनुभाव किस तरह से होगा जब grand entry होगी और इसमें खाली एक जब entry होनी है अलो अर्जुन की उस पर 6 करोड का बड़ा खर्चा किया गया है बहुत ही धमाकितार इसको बनाया जाएगा इसमें action scenes भी कमाल के होने वाले हैं दोस्तो यानि कि fully entertainment film यह होने वा आपको अलो अर्जुन की फिल्म पुष्पा का नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा फिलहार इसकी shooting चल रही है और अगले साल तक इसे release किये जाने का प्लान है तो लिखे नीचे कमेंट सेक्शन में कितना इंतशार है पुष्पा का अलो अर्जुन आपो कैसे लग का मंदिना की आने वाली फिल्में नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिग्राथ स्टूडियोज में आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुष्पा से जोड़े कुछ नया अपडेट तो इस वीडियो को एन तक जरूर दे को उस वक्त सबसे बड़ा सर्प्राइज मिला जब सर्च इंजिन गूगल ने आक्रस को नाशनल क्रश ऑफ इंडिया 2020 फीमेल घोशित किया गूगल ने नाशनल क्रश शर्च करने पर रश्मिका का नाम परिणामों में मिलता है और इसके बाद ट्विटर पर भी रश्मिका नाशनल क्रश हाश्टाग के साथ ट्रेंड करने लगी है और उसके बाद ही रश्मिका ने इसका स्क्रीन शोट अपने ट्विटर अकाउंट से शेर भी किया उन्होंने इसके साथ लिखा मेरे फैंस वाकई लिजिनरी हैं मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुझे लोगों से इत किया था इस फिल्म में रश्मिका की अधाकारी खूब तारीफ की गई थी और फिल्म उस साल की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म साबित हुई थी जिसमें से एक साल बाद ही 2017 में आक्ट्रिस ने फिल्म के हीरो रक्षित शेटी के साथ सगाई रचाली थी लेकिन कुछ महीनों में दोनों के ब्रेक अप की खबरे सामने आने लगी यही ब्रेक अप उनका ग्लो अप साबित हुआ क्योंकि महस 24 साल की ये अभिनीतरी साउथ की टॉप अक्रिस में गिनी जाने लगी है और बड़े बड़े नाम चीन आक्टर्स के साथ रश्मिका की जोड़ी बना हुए रश्मिका जल्दी जियोतिका के पती यानि सुपरस्टार सिंगहम सूरिया के साथ काम करने जा रही है टॉलिवड अभिनेता अभिनेता सूरिया जो अपनी हाल ही में रिलीज हुई फिल्म सौराराई पोट्रो की सफलता के बाद अपनी अगले फिल्म पर फोकस कर र अलु अर्जन इस लिस्ट के सबसर जवान शादिशुदा हीरो हैं और एक पिता भी है जिनोंने हाल ही में अपनी बेटी अलु अर्हा का जनम दिन पुष्पा के सेट पर मनाया बता दे इस वक्त पुष्प की शूटिंग अंधर प्रदेश में हो रही है और वही अपनी प वहीं आद आती है फिल्म एदेले मुश्किल जब रनवीर कपूर ने नौ साल बड़ी आक्ट्रिस आईश्वर्य राय पर अपने से छोटी उम्र के हीरो के साथ काम करने पर सवाल उठाए गए थे देखे कैसे समय बदल गया वहीं क्या समय सही में बदल गया या केवल समय मेल आक्टस के लिए समय बदला है साथ ही क्या वज़ा है कि फिल्म पुष्पा में विलिन विजय सेदुपती इतने मश्हूर है अपनी आक्टिंग का लोहा मनवाच चुके विजय सेदु पती साउथ के राजकुमार राओ या आयुश्मान खुराना कहे जाते हैं जिसके फल्स वरूप वो आमिर खान की अगली फिल्म में भी काम करने जा रहे हैं एक आक्टिर के साथ विजय प्रडियूसर, लिरिकिस्ट और डायलोग राइटर भी हैं और विजय तमिल फिल्मों में मुख्य रूप में काम करते हैं इसके अलावा कुछ तेल्गू, मल्यालम और हिंदी फिल्मों में भी काम कर चुके हैं अभिनीता को उनके प्रशन सकों और मीडिया द्वारा मकल सेल वन के रूप में जाना जाता है पीजा, सुपर डिलक्स और पेटा जैसे विजय सेतुपती की फिल्मों ने अभिनीता की वर्सिटालिटी को दिखाया विजय ने कई अभॉड्स को अपने नाम किया है और अपने आगे की फिल्मों के साथ वो अभॉड्स का सिलसला बरकरा रखेंगे और जल्द ही वो औरेतु हसन के साथ फिल्म लाबम में भी दिखाई देने वाले हैं तो क्या एक मुख्य खलनाया का अभॉड्स जीतने के बाद पुष्पा में विलन का किरदार निभाना आसान होगा विजय सेतुपती के लिए क्या होगा वहीं क्या विजय की पॉपिलारिटी टक कर देगी अलो अरजना रश्मीका की पॉपिलारिटी को हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर बताए वहीं अगर आपको हमाई वीडियो पसंद आई होते से लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें हमाई चानल बॉलिगराद स्टूलियोस को इस वीडियो के स्क्रिप्ट सिम्रन रावत ने लिखी है इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर्थ मारता ज्यादा हों किंता कम है गिंकर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है दोस्तों क्यों फिल्म पुष्पा की मजबूत करी और आक्टर विजे सेतु पती हो रहे है ट्पिटर पर बदनाम आंतर प्रदेश के जंगलों में हुई फिल्म पुष्पा की शूटिंग शूरू और क्या इस बार अलू अरजुन सहित फिल्म के सबी सितारे मनाएंगे जंगल में दिवाली दोस्तो अपने जंगल में मंगल की कहावत तो जरूर सुनी होगी लेकिन क्या अपने जंगल में दिवाली के बारे में सुना है जेहां दोस्तो इस बार लगता है स्टाइलिस्तार अलू अर्जुन अपनी दिवाली जंगलों में रश्म का मंदाना के साथ मनाने वाले हैं 12 नवंबर से शुरू हुई अलू अर्जुन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग के लिए आंतरप्रदेश के शेश्चलम जंगलों में पहुची पूरी टीम यहां दोस्तों फिल्म से अलू की तस्वीर सामने आई जिसमें वो ब्राउन रण की शूर्ट और पांट में दिखाई दिये हैं उनका चहरा तस्वीरों में नहीं दिखाया गया लेकिन पुश्पा के पोस्टर से मिलता जुलता दिखाई दिया बनी का अफ़तार जहां दोस्तों अलू अर्जुन के जनम दिन यानी की 8 एप्रिल पर निर्माता उने पुश्पा के पहले फोस्ट लोग पोस्टर को साज़ा किया और उसके शीशक को भी दिलीज किया जो कुछ समय में सोशल मीडिया पर वाइरल होता भी नजर आया दोस्तों आगे बढ़ते हुए निर्माता इसे कम से कम चालग दल के साथ शूट करने की योजना बना रही है और फिल्म टीम में शामिल प्रतेक तकनीशियों को नियमेत अधार पर गोविड-19 परिक्षन देने के लिए कहा जा रहा है जिया दोस्तों अलु अर्जुन 2021 की शुरवात में फिल्म को पूरा करने की योजना बना रहे हैं और फिर अपनी अन्य चीजों पर काम करने की सोच रहे हैं हम आपको बता दे फिल्म रश्मिका मंदाना एकमन अधिकारी की भूमे का निभाती नजर आने वाली है ट्विटर पर फिल्म के सितारे और टमिर अभी नीदा विज़े सेतुपती ट्रेंड कर रहे हैं और ये ट्रेंड दोस्तों नेगिटिव वजह से है और इसका ना सिर्फ रिकेट से संबंध है बलकि पर उसी देश श्री लंका से भी ये जुड़ा हुआ है दोस्तों विज़े सेतुपती श्री लंका के स्पिनर मुथ्या मुरली धरम की बायो पिक में काम कर रहे हैं जिसका पहला मोशन पोस्टर रिलीज हुआ है ये मोशन पोस्टर रिलीज होते ही तमिल लोगों ने विज़े सेतुपती पर हमला बोल दिया जिया दोस्तों उनका लोग है अश्राक शेम और विजे सेतुपती को इसाथ ट्वीट कर निकते नाजर आ रहे हैं तो इस लोग विजे सेतुपती की फिल्मों के बहिसकार की भी बात कर रहे हैं वहीं कि इस फिल्म की वज़़े का फिल्म पुष्पा में काम करना तो मुश्किन नहीं हो जाएगा यहां दोस्तो जब फिल्म के सितारे विजे सेतुपती मुश्किलों में पसे हुए हैं दूसरी तरफ फिल्म की हिरोईन रश्मिका भी इन इंकम टाक्स के चक्रों में पसी हैं साउत की अक्ट् marking का मंधान और क्यां तमिल तेलगु और कानट फिल्मों में काम कर जुकी है साउत तरो एक जानी मानी अक्ट्रिस के तौर पर जानी जाती है साउत को साउत की सबसे महंगी हिरोइन भी कहा जाता है और वहीं रश्मिका से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि उनके घर इंकम टाक्स डिपार्टमेंट ने चापा मारा है अधिकारियों की जाज परताल दौरान आक्ट्रिस के घर से 25 लाक रुपे बरामद हुए हैं जी यहां दोस्तों कैश के अलावा घर से प्रौपेटी के कागस भी बरामद हुए हैं वहीं रश्मिका के मादा पेता इंकम टाक्स के चापे पर कुछ भी बात करने से बच रहे हैं रश्मिका के बैंक की बी जान बीन की जा रही है और रश्मिका केवल 24 साल की है और इतनी से उम्र में उन्होंने डियर कॉमरेट जैसी सूपरेट फिल्मों के साथ महेश भाबू और अलू अरजुन जैसे बड़े कलाकारों के साथ काम करने का मौका पाया दोस्तों भई क्या आप जानते हैं साथ की स्चोल बुली सी दिखने वाली आक्ट्रिस के पीचे छुपी है एक दुखबरी दास्तान हजारों को अपनी क्यूट अदाओं से घायर कर चुकी है रश्मिका अपनी सगाई तूटने की वज़े से काफी मायूस थी लेकिन अपनी इस मायूसी को आक्ट्रिस ने अपने फिल्मी करियर से दबा दिया दोस्तों 2017 में रश्मिका ने अपनी फिल्म के रिक पार्टी में हीरो रक्षिच शेटी से सगाई रचा दी थी लेकिन ताल में इला बन पाने की वज़े से दोनों ने 2018 में सगाई को तोड़ दिया दोस्तों महीं क्या गुड़ चाहती है अपने फियूचर हस्बिन में रश्मिका बंदाना तो बता दे दोस्तों रच्मिका को कोई बड़ा अमीर आदमी नहीं बलकि एक अच्छा इंसान जीवन साथी के रूप में चाहिए इतनी महिंगाई में अच्छा इंसान मिल पाना थोड़ा मुश्किल है रश्मिका देखिए अगर अमीर आदमी से ही काम चल जाए तो अरजुन रेडी बाइक उठाए तैयार होंगे मैं रश्मिका 2021 की शुरवात ने अलू अरजुन के साथ पुष्पा में दिखाई देंगी साथ यह उनकी दूसरी फिल्मों में पोगरू और सुल्तान शामिल है तो दोस्तों क्या है आपकी नजरों में कोई रश्मिका के लिए सूटेबल दुला कौन से यंग बॉलिवड आक्टर के साथ जोड़ी जम सकती है रश्मिका की फिल्मों में हमें अपने जवाब जरूर बताएगा तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करें असल्म पुष्पा की कहानी पर लगा गया है दैन क्यों फिल्म को बंद करना पड़ सकता है डिरेक्टर सूकुमार को और क्या विशाखा पटनम पहले पहुंची पुष्पा की तीन क्या लेना देना है इस लोकेशन का फिल्म से अल्लो अर्जुन की आने वाली सिल्म पुष्पा पर एक साहितिक साजिश्रच्रे कारोप लगाया जा रहा जिसे मूल रूप से लेखक वेमपली गंगाधर ने लिखा था वेमपली ने दावा किया है कि फिल्म पुष्पा की कथानक उनकी तमिल कहानी कुली के सामने से है जो कुछ समय पहले प्रकासित हुई थी वहीं बता दें फिल्म पुष्पा एक तेलगू आक्शन फिल्म होगी जो क्या साउथ को दी प्रमुग भाशाओं के बीच आई दरार हाल ही में लेकक वेमपली गंगाधर ने एक पोस्ट डाली जिसमें दिखाया था कि कैसे फिल्म पुष्पा की कहानी के रूप से वही कहानी थी जो लंबे समय पहले प्रकासित हुई थी लेकक ने यह भी बताया कि वह विवाद को भढ़काने की कोशिश नहीं है बलकि जंता को पूरे मामले के बारे में जागरू करने की एक छोटी सी कोशिश है उन्होंने कई तिस्वीरे भी पोस्ट की जो साबित करती है कि फिल्म को कहानी उनकी कहानी के सम्मान है वेमपली गंगाधर आंदरपरदेश के कडपपज लेक एक लेकक है 2011 में उनकी लगू कहानी संगरा मोलाकला पुनमी के लिए उन्हें साहित्तक आदमी के युवा पुरुसकार में सम्मानित किया गया था गंगाधर के पुरुसकार विज्वेता प्रस्तुत मोलाकला पुनमी तेरा लगू कथाओं का संगरा है यह किसानों के दर्शाओं से इर्द गिर्द बुनी गई है तेलगू कवी गंटूरू शशेंद्र सर्मा ने पुष्टक के लिए अग्रह लेक लिखा था उनकी किताब माय नापू वो मालू ने अमरीकी तेलगू असोसियेशन पुरुसकार जीता किताब सेक्सेस वरकर्स के बारे में थी इस विश्चापर फिल्म के निर्माताओं द्वारा अभी तक कोई आधिकारिक टिप्टी नहीं की गई है हाल ही में चुरंजीवी अभिनेती फिल्म आचारे को भी सहतिक चोरी के लिए दोशी ठहरा आगया है लेखक राजेश मंदूरी ने भी दावा किया है कि फिल्म की पटकता उनकी फिल्म के संबान थी वहीं पुषपा, सूकुमार, दुवारा, लिखित और निदेशिक नई तेलगू भाषा की आक्शन स्रिलर फिल्म है फिल्म में अलू अजुन और रश्मी का मंदाना मुख्य भूमिका में होंगे साथ ही प्रकाश राज और जगपटी बाबू सहायक भूमिकाओं में होंगे यह फिल्म दिवाली में रिलीज होने वाली थी लेकिन महामारी के कान इसकी रिलीज आगे खिसका दी गई निर्माताओं ने पहले ही इस फिल्म से अलू अजुन को फ़र्स लुक पोस्टर जारी किया था जिसने फिल्म प्रेणियों और अलू के प्रेशन्शकों के बीच अच्छी चर्चा पैदा की अब सुकुमार की फिल्म में पुषपा की सेट से एक तस्वीर लिख हुई है जैसे में अलू अजुन का शादार अवतार और दाड़ी वाला लुक सामने आया है बनी इस फिल्म में पुषप राज की भूमी का निभाने वाले हैं उसे मैत्री मूवी में एकस द्वारा बैंक रोल किया जा रहा है फिल्म का स्केड्यूल विशाखा पत्नम में एक विश्य रूप से निर्मित सेट पे होगा वरतमार में पुषपा का सेट मेर्दु मिली में वन पर चल रहा है फिल्म के कहानी चंदन के स्मगलिंग से जुड़ी है और कहानी तिरमुला के पहाड़ी शेतर शेष चलंग वन की प्रिष्ट भूमी के खिलाफ स्थापित की जुआएगी स्टाइलिश टार अलु अजुन ने अपनी लॉरी ज्राइवर के किरदार के लिए एक कठोर शाररिक परिवर्तन किया जबकि भीशम हिरोई रश्मिका मंदाना चितुर लड़की की चितुरित करने के लिए पूरी तरह तयार है इस लॉकडाउन के दुराण रश्मिका ने एक ट्विटर से चितुर बोली सीखी फिल्म के निर्माताओं ने इस बात की पुष्ची भी की कि वह फिल्म एक आक्शन सीक्वेंस के लिए के लिए छे करोड रुपे की भारी भरपाई करने वाले हैं जिस बज़े से ये फिल्म एक काफी एहम सीक्वेंस रहेगी वहीं इस सीक्वेंस में कहीं अलू की चंदन से भरी लकडियों की लारी ना चूट जाए बना बैक्ग्राउंड में 2007 के फिल्म एक चालिस की लास्ट लोकल का गाना क्या हुआ जो लारी छूटी चलना पड़ जाएगा मीडिया में एक्ट्रस रश्मी का मंदाना को एरपोर्ट में एंटर करते हुए काप्चर किया और हमारा नुमान है कि वेफिम पुश्पा के सेट की तरफ रवाना हो रही थी काले रंग की टी शट और फॉर्मल पैंड पहंडे डियर कॉमरे रभिनेट्री काले रंग की स्टाइल में स्वैट के साथ गुमती दिखाए थी उनके बाल खुले होने के साथ मुखोटे का स्टालिस्ट चश्मा लगाए वे दुनिया के जीतने के लिए तयार बॉस लेडी की तरह लग रही थी बगता है स्टालिस्ट और अलु अर्जुन को कॉम्पेटिशन देने के लिए मैदान में उतर गई है रश्मिका भही क्या कहना आपका इस नई जोडी के बारे में क्या अलु अर्जुन और रश्मिका के भी इच फिल्मी केमेस्टि जमेगी या नहीं हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में बताएं आज के इस खास वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ हे हमारे चानल बॉलिग्राट पर इसी तरह नई फिल्मों के ट्रेलर्स और दिल्चस्ट ताक्स देखने के लिए से सब्सक्राइब करना न भूले आज के हमारी स्क्रिप्ट अलु अर्जुन अपनी अपकमिंग फिल्म पुष्पा को पैन इंडिया सुपर हिट बनाने के लिए क्या-क्या तैयारिया कर चुके है कौन होने वाला है इस फिल्म में विलन क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते अलु अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा की भयंकर बस बन चुकी है और पहली बार अलु अर्जुन हमें सीधा बड़े परदे पर नज़र आएंगे अब तक जब हम उन्हें टीवी में देखते थे उनकी फिल्मों को फोन पे देखते थे लेकिन आप ठीटर वाल सुपर हेट रहेगी क्योंकि जो हिंदी ओडियंस है बार-बार इन्हें खबरे देनी पड़ती है का फिर्म रिलीज हो रही है तो प्रमोशन अच्छा खासा होना चाहिए इसी लिए हिंदी ओडियंस के लिए स्पेशल ही अलु अर्जुन मेहनत कर रहे हैं क्योंकि दॉर्स देते हुए नजर आएंगे अलु अर्जुन साथ ही आपको बता दे कि एक खबर ये भी है कि कपिल शर्मा शो में भी इस फिल्म का प्रमोशन हो सकता है तो सोचे अलु अर्जुन अगर कपिल शर्मा शो में पहुँच गए तो कितना भयंकर मज़ा आने वाला है दोस्तों ये बात वागए बहुत बड़ी एकसाइटमेंट भरी है और इसके अलावा आपको बता दे कि फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत तगड़ी है रश्मे का मंदाना इसमें निजर आने वाली है विजह सेतु पती है और विलन का नाम भी रिवील कर दिया गया है सूरिया जो क अलू अरजुन के साथ और भी फिल्मों में नजर आ चुके हैं तो वो विलन का किरदार करने वाले है साथ ही सुकुमार इसे डारेक्ट करने वाले हैं जो कि अलू के साथ पहले भी काम कर चुके हैं तो बहुत सारी जोडियां रिपीट हो रही है एक इसाब से लगाया कि अलू अरजुन की जो शॉर्ट है चेक शॉर्ट दिख रही है बेल बॉंटम पैंड्स दिख रहे हैं साथी उनके हाथ में स्टील के घड़ी है जो कि एटीज के दौर में पहनी जाती थी तो उसी टाइम का ये दिखाया जाएगा आंदर प्रिदेश के जंगलों में फिल अलू अरजुन नजर आ रहे हैं और फिल्म में भी इसी तरह का धमाल मचाते हुए नजर आएंगे फिल्म में एक्शन बहुत भरपूर होने वाला है तो दोस्तों आपको कितना अंतजार है अलू अरजुन की अपकमिंग फिल्म पुश्पा का ये जरूर बताईए और ये कितना बड़ा धमाका मचाएगी आपको क्या लगता है बॉक्स ओफिस के लिए हाथ से नीचे कॉमें सेक्शन में अपनी राही जरूर लिखेगा और इसी तरह के दूसरे अपडेट्स के लिए इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही ब्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किनता कम गिन कर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है सर मैं ऐसा ही हूँ भूख लगती है तो पेट पर खाता नीन दाती है तो जीवर सूता और गुस्सा अलू अरजुन के अपकमिंग फिल्म पुश्पा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है क्या ओपनिंग रह सकती है पुश्पा की वर्डवाइट कलेक्शन क्या रहेगा और कितने बज़ट में बनाया जा रहा है पुश्पा को हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉली ग्रास स्टूडियोज मैं हूँ सोनी कज्वाल बात करेंगे साउथ के स्टाइल स्टार अलू अर्जुन की जिनकी अपकमिंग फिल्म है पुश्पा और बहुत ज्यादा बज इस फिल्म के लिए बन गया है जब से उनके लुक शेयर किये गये हैं और शूटिंग से भी एक वीडियो लीक हो गया था कुछ तस्वीरे लीक हो गई थी इस फिल्म को सुकुमार डैरेक्ट कर रहे हैं लेकिन सुकुमार बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि जो शूटिंग लोकेशन है उसके एक भी फोटो वाइरल हो और लीक हो इसलिए उन्होंटे कड़ी सिक्यूरिटी रख दी है और जिसने भी ये लीक किया है तस्वीर उसके पी शौ में रिलीस की जाएगी और पहली बार अलू और जुन हमें हिंदी में भी बड़े परदे पर नजर आएंगे तो बॉक्स ओफिस प्रेडिक्शन की अगर हम बात करें तो अभी से अनुमाल लगाया जा सकता है कि अच्छे खासी ओपनिंग देगा हिंदी की अगर हम बा करोड का अगर हम बोले अलग भार्षाओं से जो बाकी भार्षाओं में रिलीस हो रही है उससे 60 करोड ये उक्यूपाइ कर ही लेगी इतना कलेक्शन ये कर ही लेगी खाली हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में ये टोटल कलेक्शन ओवरॉल कलेक्शन की बात करें तो दोस् तर्वाइड ये 500 करोड की कमाएग कर सकती है हिंदी त gak लिते लिगु से तो करोड कर लेकशन की बात करें तो पांचो करोड की कॉलेकशन आराम से पुष्पा कर लेगी इससे जी जाधा की जीना का मैंग और वर्ड वाइड भी उनकी फैन फोलिंग बहुत जादा अच्छी है तो इस तरह का कलेक्शन अगर आता है तो वह हैरानी की बात नहीं होगी क्योंकि अल्लू की जितनी भी फिल्मे आती है वो अल्रेडी यूट्यूब पे धमाल मचाती है उनका हिंदी डफ जो वर्जन आत तो यह तैह है कि यह फिल्म धमाल ही मचा पाएगी और सेंडल वुड जो लकडी होती है उसके स्मंगलिंग करते हुए दिखाया जाएगा विजय सेतूपती इसमें होने बाले है एक और विलन का लाम सामने आचुका है वो है आर्या और आर्या अलु अर्जन के साथ और फि चौकाने वाली है रश्मिका दर्शकों को क्या इस नए के दा से बदल चाहिए अभिनीत्री की छवी और क्यों एक बार फिर रोकी अलु अर्जन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग क्या थी बड़ी वजह इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग गुपता है और अभी नहीं तरी रश्मिका मंदना कभी अपने दिल पिगला देने वाली तस्वीरों की वजह से तो कभी अपने जिम वर्काउट की वीडियो से लेकिन जल्द ही अभी ग्लामर डॉल अपना काया पलट करने जा रही है अपनी एक खास फिल्म के लिए तो क्या पैयार है उन लाल चंदन की स्मगलिंग की कहानी पर आधारे थे अलु अर्जुन का बीहड लुक लुक पहले ही सोचल मीडिया पर काफी चर्चे में रहा है अलु अर्जुन जिन्होंने बच्पन में ही अपना आक्टिंग करियर चिरंचीवी जैसे बड़ सतारों के साथ फिल्म डैडी से शुरू कर दिया था वही रश्मिका चाहे इस फील्ड में नई हो लेकिन अपने काम से अवल है अभी नेत्री चौबिस साल के सभी नेत्री ने अपनी पहली ही फिल्म किरिक पाची से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बाबु के साथ सारी लेरू निक की गोरी का किर्दार फिल्म में वे गाउं की एक गरीब लड़की के अंदाज में दिखेंगी जिसके लिए उन्हें नॉन ग्लामरिस रूप में दिखाया जाएगा रश्मिका और अलु अर्जुन की दोनों ही फिल्म में आंद्रपदेश के चितू जिले की चित्तौरी भा रखती हैं और क्या आप जानते हैं शौइद कपूर की अगामी फिल्म जोसी में प्रुणाल ठाकों से पहले रश्मिका को फिल्म में म्रुनाल वाला किरदार ओफर हुआ था लेकिन उन्होंने फिल्म को करने से मना कर दिया मगर चिंता बिल्कुल भी मत कीजी क्योंकि कोई जिनकी निगाहे ठिकी हैं सुन्दर और टालेंटेड आक्ट्रिस पर जी हा संजलीला भंसाली जिन्होंने आईश्वर राय का फिल्मी करियर फिल्म हम दिल दे चुके सनम और देवदास से बदला वहीं दिपिका पादुकौन की फिल्म गोलियों की रासलीला रामलीला गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या शीर्शक के साथ आईगी अभी तक बताया नहीं गया है अलु आरजुन फिल्म पुष्पा के डारेक्टर सुकुमार के साथ अपनी सबसे पहली सुपरिट फिल्म आर्या कर चुके हैं और पुष्पा को मैथ पारों को जोड़ के रखा है और यह फिल्म के म्यूजिक डारेक्टर देव श्री प्रसाद हैं जिन्होंने कई तैल्गू हिट गाने दिये हैं वहीं आपको उर्वशी रोटेला का गाना डैडी मम्मी हैनी घर पे याद है उस गाने के म्यूजिक डारेक्टर ही भी नियुजिक डारेक्टर देवी श्री प्रसाद रिखे गए वही फिल्म से जुड़ी खास बात यह है कि फिल्म की शूटिंग काफिस योई और चल रही थी और पुष्पा को इस साल क does one में लॉंच-क गया था अलू अजुन्स टेरर पुष्पा के निर्मताया ने टीम के कुछ सदस्यों को कोरोना वाइरस में पॉजिटिफ पाया गया इसके बाद फिल्म की शूटिंग तुरंत रोग दी गई और सेट पर सभी की शुरक्षा और साथ धानियों को ध्यान में रखते हुए निर्माता उने जैनुरी तक शूट स्थागित करने का फैसला क किया है तो क्या बनेंगी रश्मे का भंसाली की हिरोई कहीं फिल्म पुष्पा कीजिए फ्टू से क्लाश तो नहीं करेगी आपको क्या लगता है हमें अपने जवाग कमेंस करके जरूर बताएं वहीं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें हमाई चानल बॉलिग्राथ स्टूडियोज को इस वीडियो की स्क्रिप्ट सिम्न नहीं करते है अल्लो अर्जन स्टारर पुष्पा फिल्म की स्टूरी को लेकर कुछ क्रेजी फैन थियोरिस क्या है साथ इंडियन सिनेमा अपनी बेहतर इंज फिल्म के साथ तेजी से पॉपलिरिटी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेन करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एंड एंटर्टेनिंग स्टूरी और फिल्मेकिंग के हर एक एलिमेंट्स को बड़ी-बड़ी की से फॉलो करना फिर चाहे वो सिनेमेटोग्राफी हो एक्टिंग एंड डिरेक्शन एंड फॉर्दर्थ मेटर बजट हो इस एफर्ट का रेजल्टेन है कमाल का सिनमा जिसके काफी चाहने वाले है तो हम सेफली ये कह सकते है कि कॉन्टेन के मामले में अब बस बॉलियूट ही नहीं बल्कि साथ में ही कई डीजियनल सिनमा भी रेस में आ चुके है और कई केसे में तो बॉलियूट से बड़िया कॉंटेन परोस रहे है हर तपके से जुड़े लोग अब साथ सिनमा की तरफ देखने लगे है और इसकी बदोलत साथ स्टार्स की फैन फॉलईंग अलग लेविल्स पर पहुच चुके है पर इधर उधर ज्यादा ना भटक के सीध्यात हैं मुद्दे पर स्टाली स्टार अलु अर्जुन की और कनाड़ा क्रश रश्मी का मंदाना की मच अवाइटेट फिल्म पुश्पा रिलीज होने जा रही है और एस एक्सपेक्टेड इस त्रेलग फिल्म की एंटिसिपेश आसमान चू रहा है फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो यह होगी रेर सैनलूट की तसकारी पर बेस्ट जिसमें अलुवर्जन इसी धंदे में काम कर रहे हैं एक लौरी ड्राइवर होंगे अफसोस प्लॉट के बारे में हमें इससे ज्यादा नहीं पता और मेकर्स ने इस निकाल के सामने आ रही है तो देर की इस बात की आये डाइव लगाते हैं कुछ ऐसी ही फिक्शनल टेल्स में जो फैंस की देन है पहले एक स्टोरी जो काफी दिनों से इंटरनेट के चकल लगा रही है वो है कि फिल्म की फीमेल लीड यानि रश्मी का मंदाना का पता नहीं होगा अब अपना हीरो बदला लेने के लिए रेट सैनल उट की तसकारी करने वाला लोरी ड्राइवर बन जाएगा फिर इसके बाद तो स्टोरी पूरी प्रतिशोत की ज्वाला टाइप बन जाएगी जहां वो मौत का बदला लेने में लग जाएगा इस फिल्म क को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी दूसरी फैन थियोरी की तरफ इसमें अलु अर्जुन और रश्मिका के करेक्टर की तो पहले से शादी हो चुकी है पर इसमें कॉन्फिक्ट होगा अर्जुन की बेहन के साथ जिसका हो जाएगा मर्डर अब अल अर्जुन खुद भी रेर सेंडलूट का स्मॉगलर बन जाएगा और लोडी चलाएगा इसे लुक में वह विलेन के करीब पहुच जाएगा जो सेंडलूट स्मॉगलर माफिया हैड होगा और जिसने उसकी बेहन को इसलिए मारा होता है क्योंकि इस धनली का पता चल जाता ह है अपने फॉर्स प्रोजेक्ट पर काव करते हुए तो एन में होता है घुमासा नियूद और विलेंग की हार के साथ स्टोरी समाप बस यहीं नहीं बलकि स्टोरी को लेकर जितने मौ उतने बाते हैं पर असली स्टोरी कब रिलीज होने जा रहे हैं अलू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपकी एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुष्पा की खास बाते हैं अपने जनम दिन के मौके पर अलू अर्जुन ने सबको सर्प्राइज दिया था पुष्पा की गोशना की थी और बताया था कि यह पैन इंडिया फिल्म होने वाली है पहली बार अलू अर्जुन हमें हिंदी में भी दिखेंगे और हिंदी दर्शक जो है वह बहुत अगलग भाशाओं में फिल्म का पहला लूग भी शेयर किया था जिसमें की अलू अर्जुन बहुत ज़ादा मेजिंग लग रहे थे सोशल मीडिया पर बहुत ज़ादा पसंद भी उन्हें किया था और लूग के पीछे मेकप आर्टिस्ट और लूग डिजाइनर प्रतिश प्रतिशील ने हैदर, मॉम, 102, नॉट आउट, ठाकरे, शिवाय, हवाईजादा, हाउसफुल 3, बहुत सारे फिल्मों में मेकप आर्टिस्ट वो रहे हैं जादू चलाया अपने मेकप का और इस फिल्म में भी उनको लोक देने के लिए प्रतिशील बहुत ज़ादा मेहनत क अब तक बहुत सारे लोग शेयर किये गए है लेकिन जो अब बात निकल के आ रही है वो सीधे रिलीज डेट के लिए है दोस्तों क्योंकि अलो अर्जुन ने हाल ही में आज ही अन्नाउंस कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर शेयर किया है जिसमें की उनके हाथ में कुलहार नजर आ रही है पूरे जंगल का सीन अंधेरा सीन नजर आ रहे है उनके साथ बहुत सारे लोग दिख रहे हैं वो इक पेड़ पर बैठे हुए है और साथी अलो अर्जुन ने कर दिया है कि उनकी फिल्म श्पाकब रिलीज होने वाली है जिया दोस्तों उन्होंने ये जो और पीछे से आप देख सकते हैं और लोगों के हाथ में भी कुलाड़ी है अलो अर्जुन बहुत ही अग्रेसिव मोड में नजर आ रहे हैं और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथी अलो अर्जुने से कैप्शन दिया है पुष्पा ल वहीं मैजिक क्रियेट करेंगे वहीं दोस्तों आपको बता दे पुष्पा एक एक आक्शन थ्रिलर फिल्म है और इसे डिर्से डिर्यक करें हैं सुकुमार जो कि अलू अर्जुन के साल आर्या और आर्या 2 में भी उन्हें डिर्रेक्ट कर चुके हैं फिल्म में अलू पती बाबू जैसे कलाकार नजर आएंगे और एक्टरस की बात करें तो रश्मी का मंदाना एक बार फिर से जादू बिखेने के लिए तयार है इन दोनों की केमिस्ट्री को काफी पसंद किया जाता है वहीं हर्मन उत्मन और वेनेला किशोर भी इस फिल्म में एहम भूमी कोई नजर आएगी ये दक्षडी आंधर प्रदेश में पूर्वी घाट के पहाडी शेत्र का हिस्सा है यानि कि बच्छी अची लोकेशन आपको फिल्म में दिखेगी और इसमें विज्जे सेतु पती और अलू और जुन एक दूसरे के आमने सामने होने वाले है यानि कि अच्छन दमदार फाइट होने वाली है तो दोस्तों आपको कितना इंतजार है पुष्पा का नीचे कमें सेक्षिन में जरू बताएगा फिल्हाल पता ही चल गया है 13 अगॉस को ये फिल्म रिलीज होने वाली है तो आप कितने एक्साइटेड है इसल्म के लिए जल्दी से लिए नीचे कमें सेक्षिन में और इसी तरह के दूसरे बॉलिवर्ट, टॉलिवर्ड, हलिवर्ड अपडेट्स के लिए तो आपकी आज की होस्त और आज अंबाग करने वाले हैं फिल्म पुष्पा के बारे में पुष्पा एक अपकमिंग इंडियन तेल्गू लांग्व राइटर की थी और उन्होंने मोहन और वीवे विनायक को भी असिस्ट किया है सुकुमार ने अपना डिरेक्शनल डेब्यू 2004 में फिल्म आर्या की द्वारा किया था और ये फिल्म काफी सूपर हिट हुई थी जो कि उनके सक्सेस का बहुत बड़ा कारण भी बनी थी फिल् को बता दे कि फिल्म पुश्पा को प्रिड्यूस मेटरी मुवी मेकर्स इन एस्सोसियेशन विद मुत्तमशेटी मीडिया के तहत प्रिड्यूस किया था फिल्म पुश्पा का म्यूजिक देवी प्रसाद स्कोरिंग के तहत रिलीस किया था फिल्म पुश्पा को 13 अगस 2021 को रिलीस करने का स्केडियूल किया है फिल्म को तेलबू, तमिल, मल्यालम, हिंदी और कनेट वर्जन में डब्ड किया जाने वाला है जानवरी 2020 में पहले डारेक्टर सुकुमार का प्रोजेक्ट अनाउंस किया गया था महेश बाबू के साथ लेकिन महेश बाबू और डारेक्टर सुकुमार की क्रियेटिव डिफरेंसिस की वज़े से महेश बाबू ने फिल्म का आइडिया ड्रॉप कर दिया और उनका नेक्स प्रोजेक्ट सरी लेरू नेकेवारू फिल्म को साइंग किया था जिसे डारेक्ट अनिल रवी पूरिस ने किया था बाद में अलू अरजुन ने प्रोजेक्ट साइंग किया सुकुमार के साथ उनके फिल्म में अज लीड अक्टर काम करके सुकुमार और अलु अर्जुन की फिल्म पुश्पा थर्ड कोलाबोरेशन है साथ में सुकुमार ने फिल्म का स्टोरी लाइन दे रेट सैंडर्स ऐसे डिस्क्राइब किया था आपको बतादे कि फिल्म पुश्पा को फॉर्मली लौंच किया गया था हॉक्तूबर 2019 में डिसेंबर 2019 में डारेक्टर सुकुमार ने टेस्ट शूट परफॉर्म किया था केरला के एथी रापिडली फॉल्स पर फिल्म पुश्मा का फर्स केडूल केरिला में ही शूट किया गया था फिल्म को COVID-19 पैंडमिक की वज़ा से हौल्ट कर दिया गया था फिल्म की शूटिंग दुबारा स्टार्ट करी गए थी 10 नवेंबर 2020 में विजे सेतुपती बहुत चचा में थे दि अंटेगोनोजिस प्ले करने के लिए और जैनवरी 2020 में फिल्म का पार्ट बन गए रश्मिका मंदानल को एपरिल 2019 में आज़ लीड आंक्टर कास्ट किया गया था और जगापती बेबी और प्रकास्ट राज को की रोल्स करने के लिए फिल्म में कास्ट किया गया था आपको बता दे कि जुलाए 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतुपती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया है उनकी साइटिंग डेट इशूस की वज़े से कनड़ा के फेमस आक्टर धननजे को पाइवटल रोल के लिए कास्ट किया गया था निवेंबर 2020 में जब फिल्म पुश्मक की शूटिंग फिर से शुरू हुई थी दब सुनील को सपोर्टिंग रोल के लिए कास्ट किया गया था बस फिल्हाल अज इस फिल्म के लिए इतना ही है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक और शेयर करना ना भूले और हमाई चैनल बॉल्क्रास वीडियोस को सब्स्क्राइब भी जरूर करें हम जल्दी लौटिंग एक नई फिल्म और नई अपडेट के साथ आज की स्क्रिट्प्राइटर है रुशाद इकनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हूं किंता कम गिंकर मारने के लिए लिए कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है सुर मैं असा ही हूं भूख लगती है तो पेट पर खाता नीन दाती है तो जीवर सोता और गुस्सा आता है तो परूब कर लगता खाता है छब्श्राइबतannelistä सुड़ि LA एल तन मुझा झालो आल और समय। क्या पुश्पा से करने वाली है रश में का मंदाना बॉलिवुड में अपने करियर के शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉंट्रिबूशन बॉलिवुड को रश में का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा आप सबी का स्वागत है हमारी पैनल बॉलिगराश वीडियो में तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो दोस्तों आपने ये तो अभी अभी जरूर देखा होगा कि साउथ इंडियन फिल्म इंडास्ट्री के कई फिल्म में पैन इंडिया रिलीज यानि की अपने औरिजिनल भाशा के साथ साथ कई और भाशाओं में भी रिलीज होने वाली है ये ट्रेंड शुरू हुआ था जब 2015 में SS राजा मॉली की फिल्म बाहु बली तब बिगनिक रिलीज हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गई इस फिल्म के हिंदी वर्जिन की प्रड़क्शन करन जोहर के धर्मा प् उसके बाद बाहु बली स्टार्प्र प्रभास की पुपविलानेटी की वाजा से उनकी फिल्म साहु को भी एक पैन इंडिया रिलीज मिला फिर उनकी आने वाली फिल्मλी रादे शाम और आदी पूरश और साथ में ना गेश्वीन की फिल्मा सिधात अनन्द की फिल्मे भ भी एक बहुत धमाकेदार पैन इंडिया रिलीज मिला इसी का दूसरा पार्ट 30 जुलाई को रिलीज होने वाला है साउथ इंडियन आक्ट्रेस ने कई बार बॉलिवुड में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे की श्री देवी, जया प्राडा, एश्वर्या राय, असिन, दिपिका पादुकोन, तापसी पनू जैसी कोज अभी नेत्रिया अमाब सफलता पा चुकी है बॉलिवुड में वही सिल्क स्मिथा, सौंदर्य, काजल अगरवाल, त्रिशा कृष्णन, जैसी अभी नेत्रिया ज्यादा काम्याबी नहीं हासल कर पाई हाला कि वह सब साउथ में बहुत ही बड़े सितारे हैं अभी अभी साउथ में विजे की फिल्में बहुत प्रसिद्ध हो रही है और साथी साथ विजे के साथ नाम आता है रश्मिका मंदाना का भी रश्मिका मंदाना को पिछले साल नैशनल क्रश का टाइटल मिला था ये क्रश पहले देशा पार्टनी को भी मिला था रश्मिका मंदाना एक के बाद ही बड़े बड़े हीरोस के साथ काम करके अपने करियर में खूब तेजी से आगे बढ़ रही है तेलगू, तम्मिल और कनड में अपने फिल्मी करियर को मजबूत बनाने के बाद अब वो हिंदी फिल्मों में भी रंग जमाना चाहती है कुछ दिनों पहले उन्हें RSVP मुवीज की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनू ओफर हुई थी RSVP के सारे फिल्में और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हाँ कह दिया था इसमें उनके उपसिट होंगे सिधात मलहुतरा मगर हाल ही में सिधात मलहुतरा का करियर इतना स्मूध नहीं जा रहा हाला कि वो अलग तरह की फिल्मों में एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश कर रहे है मगर उनके प्रयाज ज्यादा काम्याब नहीं हो पा रहे तो इसलिए रश्मिका अपने बॉलिवुद डेब्यू को और भी मजबूत बनाने के लिए एक बड़े हीरो के आपोसिट फिल्म ढूंट रही थी और इसी वक्त उनके कानों में अलू अरजुन की एक फिल्म आई अलू अरजुन के साथ जब उन्होंने काम करने का मन बना लिया तो उनकी ख्वाइश पूरी भी हो गई और तब ही उन्होंने इस फिल्म को पैन इंडिया रिलीस करवाने का सुझाव भी दे दिया तो एक तरह से कहा जा सकता है कि अलू अरजुन को इस बार सोनी मैक्स पर नहीं बलकि थीयेटर में भी हिंदी में हम सब देख सकते हैं केवल रश्मे का कि उस ख्वाइश की वज़ा से दोस्तों साउथ फिल्म के एक्टर अलू अरजुन इस वक्त फिल्म इंडस्टी की सबसे चर्ची चैक्टर है उनके पिछले फिल्म अला वैकूंट पूरम की धुवाधार सक्सेज में उन्हें पूरी दुल्म अजिर संग अग्री फिल्म की तैयारी करेंगे इस जवार का जवाब उमीद है कि जल्द मिलेगा वेल दोस्तों आपका क्या कहना है इस मीटिंग के बारे में नीजे कमिंग बॉक्स में अपनी राज़ शेयर करें अजिए glare अपनीशन एक B दो हम मैं स्वाब डाट करेंगे रेलीयस होगी फिल्म पुष्पा के तिने अ वूस्अढ़र जीन डाशन methodぞ चुकी है रश्मे कमंदना नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग गुपता है में तहे दिल से आप सब का स्वागत करती हूँ बॉलिगराद स्टूडियोस की आज की इस नई वीडियो में जहां हम बात करेंगे अपकमिंग फिल्म पुश्मा के बारे में तो दोस्तों आप इस व बिना किसी देरी के जैसा कि आप सब जानते हैं कि पुश्पाइक अपकमिंग इंडियन तेल्गू लांगवज आक्षिन थ्रुला फिल्म है जिसको लिखा और डारेक्शन कर रहे हैं सुकुमार इसे प्रडियोस किया है नवीन यरनेनी और वाई रवी शंगर ने जो मुवी मेकर्स के असोसियेशन में मुट्टम सेटी मीडिया से हैं अब दफिल्म स्टार अलु अर्जुन आन रश्मी का मंदिना जबकि जगपती बाबु भी हैं प्रकाश राज धनन जय और सुनील भी सपोर्टिंग रोल में नजर आने वाले हैं जैसा कि प्रशंसक जर अलु अर्जुन के जनम दिन पर रिलीज किया जाएगा जो की 8 एप्रिल को होगा वर्तमान में निर्माता फिल्म के लिए रश्मिका मंदिना के हिस्से की शूटिंग कर रहे हैं और रश्मिका जो की प्रमुक महिला का किरदार निभाती नजर आएंगी वहां हर बार से से तस्वीर साजा करती रही है पिंकवला के रिपोस के अनुसार पुष्पा के दो शूटिंग स्केडियूल्स पिछले महीने राप अप हुए थे और निर्माता उन्हें ट्विटर पर इसकी घोशना भी की थी उन्होंने लिखा था टीम पुष्पा ने नवेंबर 2020 और ज जिसके बिना हमाई शूटिंग पूरी नहीं हो पाती थांक यू रंपा चोद्वारम और मार्देवली अब हम निश्चित रूप से फिर से वापस आ जाएंगे उन्होंने ट्विटर पर लिखा वहीं अगर हम रश्मिका मंदना की अपकमिंग फिल्म की बात करें तो उस ल रश्मिका मंदना नहीं अब ही तक 5 आवार्द्स जीते हैं जो की हैं पिस्ट डेप्यटे एंट की शूट में ब्हस्त बिस्टायाग पर अन जानी पुत्र बिस्टायाग्त्रिस टीज बेस्टाईगा Agresh तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं कि आ रश्मे का अपना जादू भिखेर पाएंगे फिल्म में अपनी क्यूटनेस और होटनेस के साथ और अलो अर्जुन के साथ काम में उनकी फिल्म हिट होगी या फिर नहीं हमें कमें से इन कारोनों से हुई पुषपा फिल्म के शूट शीरियों में देरी या इस डिले की वज़ा से पुषपा की रिलीस डेट पर भी फर्ग पर सकता है पुषपा फिल्म के बारे में क्या अपडेट दी है फिल्म और टेलेविशन के फुल फॉर्म में काम करने का सिलसिला अभी दो तीन महीने पहले ही शुरू हुआ था कि अभी से ही इसमें आच्छाने आने लगी पढ़ते हुए कोवीट के इसे एक बार फिर से इंदिया के लिए सरदत बने हुए है और इसी कारण से काफी सारे मुवीज या तो थिये ट्रिकल रिलीस को अभी के लिए स्किप कर चुकी है या फिर करेंटली शुट होने ही फिल्म के शुट शुट शिडियूल में गड़ अभी तक इस मैसिफ प्रोजेक्ट के दो शिडियूल ही पूरे हो पाए है थे अब जैसे ही इसका अगले शिडियूल की तेयारी कास्ट और क्रियू ने शुडू की तो इनका रास्ता काथ लिया कोडोना ने क्योंकि फिल्म काफी बर स्केल पे बनाई जा रही है तो जाहिर इसी बात है इसमें क्रियू भी काफी ज्यादा काम कर रहा है और फिल्म के साधे शिडियूल आउटसाइड ही शूट होने है इसलिए डारेक्टर साहिब सुकुमार ने सेफटी को चुनते हुए शूट को तालने की सला बनाई है इसलिए इस डिले का असर सीधा इस फिल्म क नहीं दिखाते इनका सिधान थी यही है टाइम चाहे जितना लग जाए पर हर काम होगा तसलिबक तो शूट तभी शूरू होगी जब कंडिशन थोड़ा कंट्रोल हो जाएगा फिर चाहे इस डिले की भरपाई फिल्म के रिलीज डेट को खिसका के ही क्यों ना करनी परे हा तो यह भी लग रहे थे कि शायद मेकर्सिस का टीजर अर्जुन के बर्दे 8 अप्रेल को रिलीज कर दे अब यह वाइदा पूरा होगा या नहीं यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा लेकिन अभी तक जो अपडेट हमें अलो की तरफ से मिला है वो तो मात्रतो तेलिगू कर देएगर देलें जिसका लुसी मतलब यह है कि फिल्म की शूट मस्ट से चल रहा है लेकिन इसी तेजी पे लगाम अब लगने ही वाला है वजा है कोरो ना प्यूं मान ही लोग कि स्चूट मस्ट दोसों की स्पीड से चल रही तो इसी बीच को ना नाम का स्पीड़ ब्रे पहली जलक सामने आ गई है इसका खुलाशा करते हुए मेकस ने एक धमाकेदार वीडियो शेयर किया है इस वीडियो को देखने के बाद अलू अरजुन के फैंस बेहद एकसाइटीड हो गए है इस वीडियो में हमें अलू अरजुन का चेहरा भी नहीं दिखाई दे रहा है लेकिन उनका अंदाल सी उनकी सबसे बड़ी पहचान है जहां इस फिल्म का चोटा टीजर भी कमाल का है दोस्तो देखा जा तो वहीं कुछ दिनों पहले फिल्म के विलन को लेकर अपडेट सामने आया था मेकस ने फिल्म के विलन से फैंस को इंट्रोड्यूस करा दिया जहां बताया गिया कि इस फिल्म में नैशनल अवार्ड विनर मलयालम एक्टर फहाद फासिल फिल्म में विलन के कैरेक्टर निभाएंगे इसक्रिन पर अलू अरजन और फहाद की टक कर देखने लाएक होगी दोस्तो बात करें फरस्ट लुक की तो वीडियो में देखने को मिला कि इसमें कोई एक वेक्ती जंगलों के बीच भाग रहे जिसके दोनों हाथ पीछे हैं हाथों में रसी बंदी है और पूरा चेहरा लाल कपड़े से ढखा हुआ है अगर बैक्ग्राउंड स्टोरी की बात करें तो ऐसा लग रहा है कि शायद अलू अरजन पुलिस वालों से बचकर भाग रहे हैं अब ये सीन में ऐसा क्या हुआ है कि अलू अरजन भाग रहे हैं और उनकी चेहरे पर रेड कलर का ये कपड़ा क्यों है तो दोस्तों पता चलेगा जब फिल्म 13 अगस्त को रिलीज होगी आपको बता दे कि इस फिल्म को डारेक्ट कर रहे हैं सूकुमार ये फिल्म 13 अगस्त को तेलगू तमिल हिंदी का नर्ड और मल्य आलम में रिलीज होने वाली है इसे प्रोड्यूस करें मैत्री मूवी मेकर्स और मुत्तु सेटी दोस्तों बात करें मेकर्स की फिल्म की तो उनका कहना है कि इस फिल्म को पैन इंडिया को ध्यान में रखते हुए और उनके ओडियोंस को ध्यान में रखते हुए बनाया जा रहा है ताकि इसका आनन्द सभी लेंग्विजिस के दर्शक उठा सके क्योंकि इस फिल्म से अलू अरजुन मैसिव स्टार पावर हैं इसलिए मैं पूरा विश्वास है कि इसकी कहानी को ज्यादा लोग पसंद करेंगे पुश्पाफ फिल्म की कहान ही एक एक्शन एंटर्टेनिंग स्टोरी है जिसके जरीए दर्शो को फ्रेस और जबरदस्ट कॉंसेट देखने को मिलेगा वेल दोस्तों देखा जा तो अलू अरजुन की जितनी भी फिल्में होती है काफी फ्रेश और काफी डिफरेंट होती है और जब उन फिल्मों में अलू अरजुन का तड़का लगता है तो फिल्म और धमाकेदार हो जाती है फिल दोस्तों आपको कैसे लगा ये फिर्स्ट ग्लिम्प ओफ फुश्पफ फिल्म नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राइश किंता कम गिंग कर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है ऐसा कौन सा कारण था जिसकी वज़े से पुश्पपा मूवी से विजय सेतु पती की एक्जिट हो गई और उनकी जगह कौन लेने वाले हैं साउट स्टार अलू अज़न की नेक्स्ट फिल्म पुश्पा के लिए सभी लोग काफी एक्साइट हैं और ये जानना चाहते हैं कि 2020 की हित अल्ला वैकुंठ पुरा मलू के बाद वो क्या कुछ नया लेकर आ रहेंगे तो आपको बता दे कि इनकी अगली फिल्म होगी धाकर अक्शन एंटर्टेन पुश्पा की स्टोरी रेट सांदल वूड की स्मगलिंग पर बेस्ट होगी जिसमें अल्लू हमें इसी धंडे में काम करते हुए लॉरी ड्राइवर बने दिखेंगे इनी के आपकोजिट फिल्म में रश्मिका मंदाना भी होंगी इनके रोल के बारे में हमें जादा कुछ पता नहीं लेकिन हेरो हेरोन के अलावा एक और इंपॉर्टेन्ट रोल होता है स्टोरी में जी हाँ वो है विलन का तो जी विलन के रोल के लिए भी मेकर्स ने एक अगड़ा कंटेंडर पहले चुना था जो की थे विजय सेतुपती और सीरिसली एक ऐसे अक्टर है जो साइड रोल में होके भी में अक्टर की परफॉर्मेंस को डॉमिनेट कर देते हैं और दिली तमन्ना तो यही थी कि काश यही होते फिल्म में बिलेन पर मेकर्स को इन्हें हटाना पड़ा और इसके रिगार्डिंग रीजन्स भी देखा है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इपला देखा तुम जड़ा साथ खून देंकर इतुना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुक्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपन दिखाना बेकार है इसकी कोई की मत नहीं है जिसका दिल पतरका उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बहादर गेटों की तब ही नहीं है इस मनक इमिटी उटके अगूं से नहीं है इन एक राक्छस को तो दबोच हूँ लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्छस को बचा लीगे आप अर्वार उड़ को पार इसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया को कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इपला देगा तुम जरा साथ खून देकर इतना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपन दिखाना बेगार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका तिल पप्तर का उसको फर्ख नहीं पड़ता जुस्तान में बहादर बेटों की तवी नहीं है इस मलक की मिट्री उनके खून से बहना है एक राक्षच को तो दबोच लिया लेकिन उसके साथ उस से भी बड़े राक्षच को बचा लिया था खोगोजाओन गया एकुए हमारतु है तीज़ ए जा जा टीज़ है यहालत गुछ है यहां कि दो ना कभी देखा गया अगभी सोचागी प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इगला दे तुम जड़ा साथ खून देंकर इतना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपन दिखाना बेकार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका दिल पर तरका उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बहादर बेटों की तब ही लिए है स्मल्क की मिटी उटके खुरूं से नहीं है उनने एक राक्षछ को तो दबोच लिए लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्षछ को बचा जाए आपल जाए अबने बड़े लिए आपला जाए अबने एक बाहाँ आपला जाए ऐसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी। प्रिजिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इखला गया। तुम जरा सा खून देखकर इतना तर गए। इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहुत मुत्तफा हो जाओ यहां से। यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है। इसकी कोई कीमत नहीं है यहां। जिसका दिल पत्फर का उसको फर्क नहीं पड़ता।